देखो, कल हम लोगों ने जो रिएक्शन कंप्लीट की थी वो आपके एल्डोल रिएक्शन का ही एक फॉर्म है, क्लैजन स्मिथ रिएक्शन। आज हम लोगों को जो रिएक्शन पढ़नी है वो है आप लोगों की Cannizzaro Reaction. बहुत ही प्यारी सी रिएक्शन है, इसको टोटल हम लोग तीन पार्ट्स में पढ़ेंगे। तो सबसे पहला पार्ट जो रहेगा वो अभी पढ़ेंगे, जिसमें हम लोगों को ये आइडिया हो जाएगा कि Cannizzaro Reaction की मैकेनिज्म किस तरीके से रहती है। अच्छा, ऊपर में हेडिंग में एक जेड मेरा गायब हो चुका है, ठीक है, तो जाने दो उसको। अच्छा, तो Cannizzaro Reaction की आपको मैकेनिज्म समझ में आ जाएगी, जिसको तुम ऐसा भी कह सकते हो कि एक तरीके से हम लोग सिंपल Cannizzaro Reaction पढ़ रहे हैं, जैसे सिंपल एल्डोल पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ रहेगी वो क्रॉस्ड Cannizzaro Reaction रहेगी, और उसके बाद एक आखिरी part that will be intra molecular Cannizzaro Reaction. तो टोटल Cannizzaro Reaction को इस तरीके से हम लोगों को कितने पार्ट्स में पढ़ना है, तीन पार्ट्स में पढ़ के फिर उसको ख़त्म करना। अच्छा, तो पहला पार्ट हम लोग हमारी Cannizzaro Reaction से शुरू करते हैं। अब जैसे तुमने कल एल्डोल पढ़ा, मतलब एक गुजरे ज़माने में एल्डोल पढ़ा, एल्डोल में आप लोगों के पास कंडीशन क्या होती थी कि आप लोगों के पास सबस्ट्रेट वन होता था, सबस्ट्रेट टू होता था। सबस्ट्रेट वन के पास अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, सबस्ट्रेट नंबर टू के पास अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए। उसके बाद कल हम लोगों ने क्लैजन रिएक्शन पढ़ी। क्लैजन स्मिथ रिएक्शन में आपका जो सबस्ट्रेट नंबर वन है उसमें से किसी एक के पास अल्फा होना चाहिए और दूसरे सबस्ट्रेट नंबर टू के पास तो अल्फा होता ही नहीं है। ये एक आप लोगों की क्लैजन स्मिथ रिएक्शन है। उसके बाद नेक्स्ट में आज हम लोगों को जो पढ़ना है वो है Cannizzaro Reaction. इस Cannizzaro Reaction में जो सबस्ट्रेट वन होगा जो सबस्ट्रेट टू होगा, दोनों के पास ही अल्फा हाइड्रोजन नहीं होंगे, बराबर, दोनों के पास ही अल्फा हाइड्रोजन नहीं होंगे। तो Cannizzaro Reaction हम पहचानेंगे कैसे कि किस सबस्ट्रेट के लिए हो रही है और किस सबस्ट्रेट के लिए वो नहीं हो रही है। तो बहुत ही सिंपल सा पार्ट है, आप अपने सबस्ट्रेट्स में चेक करना कि क्या उन सबस्ट्रेट्स के पास में आपका अल्फा हाइड्रोजन है कि नहीं है। अब अल्फा हाइड्रोजन चेक करते आना चाहिए, और अगर सबस्ट्रेट के पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो इसका मतलब आपकी वो रिएक्शन, दोनों सबस्ट्रेट्स के पास अगर अल्फा हाइड्रोजन नहीं है तो वो जो रिएक्शन है वो आप लोगों की कैसी होगी, वो आपकी जाएगी कैनिज़ारो से, ठीक है। तो कैनिज़ारो को लेकर जो पहला पॉइंट है जो तुम्हारे दिमाग में जाना चाहिए वो ये कि Cannizzaro Reaction के होने के लिए जो नेसेसरी कंडीशन होती है वो कंडीशन हमारे पास क्या है। कंडीशन ये है कि आप लोगों के पास ऐसे Aldehydes होने चाहिए, ठीक है, या फिर आप लोगों के पास, हाँ Aldehydes ही ऑब्वियसली, अगर आपके पास एक ऐसे Aldehydes होने चाहिए या फिर कह सकते हैं इसको ऐसा सबस्ट्रेट होना चाहिए जिसके पास क्या होता है, आपका अल्फा हाइड्रोजन लैक करता है, सबस्ट्रेट लैकिंग अल्फा हाइड्रोजन। किसी भी प्रकार से सबस्ट्रेट के पास जब अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता है तो वो वाली चीज़ आप लोगों की कौन सी रिएक्शन कहलाती है, that will be known as what, Cannizzaro Reaction, ठीक है। Cannizzaro Reaction को हम लोग एक पॉइंट है, इसको हम लोग डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन भी कहते हैं। अब what you mean by the word disproportionation reaction? जो रेडॉक्स रिएक्शंस होती हैं, छोटे क्लासेस में रेडॉक्स के बारे में तो पढ़ा ही होगा। जो रेडॉक्स रिएक्शन होती हैं, जस्ट इमेजिन आपके पास एक सबस्ट्रेट है, जैसे सबस्ट्रेट वन या सबस्ट्रेट टू जो भी हो, आपके पास सबस्ट्रेट है। अब उसी रिएक्शन में आपका वो एक सबस्ट्रेट क्या कर रहा है, आपका ऑक्सीडाइज हो रहा है, यानी कि ऑक्सीडाइज वाला प्रोडक्ट बना रहा है। और मान लेते हैं वही सबस्ट्रेट आप लोगों का कौन सा वाला प्रोडक्ट बनना है, बना रहा है, रिड्यूस्ड वाला प्रोडक्ट भी बना रहा है। तो जब आपके सबस्ट्रेट इस तरीके से प्रोडक्ट्स फॉर्म करते हैं कि एक ही जगह आपको ऑक्सीडेशन वाला भी प्रोडक्ट मिल रहा है और साथ ही साथ में तुम लोगों को वहाँ पे आप लोगों का रिड्यूस वाला प्रोडक्ट भी मिल रहा है, तो ऐसे में उन रिएक्शंस को हम लोग कौन सी वाली रिएक्शंस कहते हैं, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन कहेंगे। बराबर वो रिएक्शन कौन सी कैटेगरी के आ जाएंगे, डिसप्रपोर्शनेशन रिएक्शन। अब कैनिजारो में होता क्या है, एक बार ऊपर ऊपर से समझ लेते हैं। Let's imagine आपके पास फॉर्मल्डिहाइड के दो सबस्ट्रेट्स हैं, मतलब फॉर्मल्डिहाइड ऐसा लिख कर दिया है एच सी एच ओ, ऊपर में एरो के ऊपर यहाँ पे ओ एच निगेटिव है और तुम्हें प्रोडक्ट लिखना है। See since we know that कि फॉर्मल्डिहाइड में किसी भी प्रकार का कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, तो ये Cannizzaro Reaction शो करेगा। बट इसका प्रोडक्ट कैसे लिखेंगे, तो चाहे यहाँ पे लिख कर आए या ना लिख कर आए, फॉर्मल्डिहाइड दो की क्वांटिटी में होंगे, ठीक है। अच्छा, अब उसमें से एक फॉर्मल्डिहाइड का मॉलिक्यूल ऑक्सीडाइज होगा और उसमें से एक फॉर्मल्डिहाइड का मॉलिक्यूल रिड्यूस होगा। हमें इतना तो पता है कि अल्कोहल्स जब ऑक्सीडाइज होते हैं, I am sorry, जब Aldehydes ऑक्सीडाइज होते हैं तो ऑक्सीडाइज होकर एसिड में कन्वर्ट होते हैं। तो इसका क्या एसिड बना सकते हो, H C double bond O O H. Alcohols वाला चैप्टर तुम्हें आना चाहिए कि उसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन कैसे सिखाया है। और यही अल्डिहाइड जब रिड्यूस होगा तो किस में जाएगा, वन डिग्री अल्कोहल में जाएगा। तो एक कार्बन का अल्कोहल बना लो, वो भी वन डिग्री, यानी कि ये बनेगा C H three O H. But basically formal formic acid exist नहीं करता या फिर फॉर्मिक एसिड उस रिएक्शन में प्रोड्यूस नहीं होता, उस फॉर्मिक एसिड का क्या प्रोड्यूस होता है, सॉल्ट। ये इस तरीके से, तो यानी कि ये आप लोगों का प्रोडक्ट होगा। ये कौन सा वाला प्रोडक्ट है, ये सॉल्ट जो बना है ये ऑक्सीडेशन वाला प्रोडक्ट है, और ये जो अल्कोहल बना है ये कौन सा वाला प्रोडक्ट है, reduction. Therefore these reactions are termed as what, disproportionation reaction. एक और एग्जांपल समझते हैं, बहुत ही फेमस, बेंजल्डिहाइड। बेंजल्डिहाइड में भी किसी भी प्रकार का कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, तो ये आपके पास सबस्ट्रेट है। इस सबस्ट्रेट में मैंने आपका डाल दिया O H negative. Now I have to calculate या I have to know what my product will be form. अब मैं इसका क्या करूँगी, बताओ। तो सबसे पहले आपका एक प्रोडक्ट बनेगा अल्कोहल। तो ये जो बेंजीन है उसको तो अल्कोहल में कन्वर्ट नहीं करना है ना, ये वाला पार्ट अल्कोहल में कन्वर्ट होता है। कैसे होता है इसको ऑलरेडी सिखाया जा चुका है अल्कोहल वाले चैप्टर में, तो वहाँ से सीखो। So product will be what, C H two O H. साथ ही साथ में दूसरा प्रोडक्ट क्या बनेगा, ऑक्सीडेशन वाला, that will be acid. But acid तो बनता नहीं है, एसिड के बदले में क्या बनता है, सॉल्ट। यानी कि इस एच को निकालोगे, उसके बदले में ओ लिखोगे, ओ नेगेटिव, ये बन गया आपका सॉल्ट। तो एक ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट बन रहा है और आप लोगों का एक रिड्यूस प्रोडक्ट बन रहा है। So this reactions are known as what, Cannizzaro reaction. अब हमें यहाँ पे इन रिएक्शन की मैकेनिज्म को समझना है, ठीक है। बट मैकेनिज्म समझने से पहले ऐसे ही दो छुटपुट छुटपुट क्वेश्चन और कर लेते हैं। जैसे सी है, इससे आपने एक एम ई कनेक्ट किया है, ऊपर में एक एम ई है, यहाँ पर एक एम ई है, और उसके बाद सी एच ओ है, और यहाँ पे तुम डाल रहे हो N A O H. Obviously you need a base. तो इसका एक पार्ट आप किसमें कन्वर्ट करो, अल्कोहल में। तो कौन अल्कोहल में कन्वर्ट होगा, ये अल्डिहाइड कन्वर्ट होगा। ये पीछे का पूरा का पूरा जो सी एम ई थ्री है उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो इसको एक कार्बन का alcohol, that will be C H two O H, ठीक है। प्लस में वही सी एच ओ को किस में कन्वर्ट करना है, एसिड में। But don't convert it into acid, उसको आपको किसमें रखना है, उसके सॉल्ट वाले फॉर्म में रखना है। तो जब तुम उसको उसके सॉल्ट वाले फॉर्म में रखोगे तो जो सी है, सी के साथ जो एच ओ है, that H O will not be there, ठीक है। वहाँ पे एच ओ नहीं रहेगा क्योंकि एच तो हट जाएगा, ओ रहेगा बट एच नहीं रहेगा। इस एच के बदले में हम लोग लिखेंगे ओ एन ए, यानी कि सी ओ ओ निगेटिव और एन ए पॉजिटिव। ये बन गया हमारा सॉल्ट, बराबर। तो इसी तरीके से एक ये वाला तुम खुद ट्राई करके देखो कि बराबर बन रहा है नहीं बन रहा है। इस तरीके से प्रोडक्ट एक इधर एक इधर। अच्छा, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ और ये एच। उसके बाद तुम्हें इसमें डालना है एन ए ओ एच। तो एन ए ओ एच डालने के बाद क्या होगा, अल्कोहल। तो एक और रिड्यूस वाला प्रोडक्ट हमने कौन सा बना लिया, अल्कोहल का। तो ये रिड्यूस प्रोडक्ट है, यहाँ पे आ जाएगा C H two O H. और इसी का तुम्हें एक बार ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट भी बनाना है, तो इसका ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट कैसा बन जाएगा, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे एच हट जाएगा, ओ निगेटिव, और साथ में क्या आएगा, N A positive. This will be my product. अगर एन ए पॉजिटिव नहीं भी लिखते हो तो भी चलता है, उससे कोई फर्क पड़ने नहीं वाला है, बट अब वो ऑब्वियसली अपनी रिएक्शन का पार्ट है तो उसको लिखोगे ही, उसको नहीं लिखोगे इसका तो कोई रीज़न होता नहीं है। तो इस तरीके से Cannizzaro Reaction तब आप लोगों की होगी जब उसमें सबस्ट्रेट्स के पास अल्फा हाइड्रोजन की कमी होगी। लेकिन ये जो Cannizzaro Reaction है इसकी मैकेनिज्म अब हमको सीखनी है, बट मैकेनिज्म वाला पार्ट सीखने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी सूचना है।
वो ज़रूरी सोचना ये है कि जिस तरीके से एल्डोल रिएक्शन मात्र एक मैकेनिज्म थी उसकी, राइट। हाँ, वो बात अलग है कि एसिड कैटलाइज में अलग था और जब आपने उसको डायरेक्टेड एल्डोल किया था यानी कि एलडीए का प्रयोग किया था तब वो वाली चीज़ अलग थी, तो वो ऑब्वियसली डिफरेंट चीज़ है। लेकिन आपने पूरे जितने भी क्वेश्चंस किए उन पूरे क्वेश्चंस में हम लोगों ने दोनों में क्या सारी मैकेनिज्म में बेस कैटलाइज किया। तो अब यहाँ पे तुम्हारे पास कैनिजारो में दो प्रकार की मैकेनिज्म्स रहेंगी। इसमें कभी भी ऑब्वियस है कि पेपर में तुमसे मैकेनिज्म वगैरह तो पूछेगा नहीं, लेकिन हाँ उस मैकेनिज्म के बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट सवाल क्रिएट किए जा सकते हैं। लेकिन उन सवालों को जाने से पहले कुछ जाहिर सूचना नोट। अभी अभी हम लोगों ने चीख चीख कर कहा कि ऐसी स्पीशीज जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता वो आपके कंसंट्रेटेड NaOH या फिर concentrated KOH in the presence of heating भी हमें करनी पड़ेगी, हीट करना पड़ेगा, तो आप लोगों को Cannizzaro Reaction मिलेगी। लेकिन अब जैसे तुम यहाँ देखो कि अगर मैं कोई एक ऐसी स्पीशीज उठा कर ले आऊँ, जैसे कार्बन है, यहाँ पे हेलोजेंस लगे हुए हैं और यहाँ पर सी एच ओ है। अब तुमको कोई ये पूछेगा क्या ये एक अच्छा सबस्ट्रेट है कैनिजारो के लिए, तो तुम क्या जवाब दोगे कि हाँ ये तो एक अच्छा सबस्ट्रेट है, इसके पास तो कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये अच्छा सबस्ट्रेट मतलब कीमत से क्या कमी है, बराबर। तो ऐसे में ये जो है आपकी Cannizzaro Reaction को शो नहीं करता, ठीक है। याद रखने वाले कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो हमको Cannizzaro Reaction को ये शो नहीं करता, ये गलत है। ये सबस्ट्रेट अगर आप कभी भी लोगे Cannizzaro Reaction होने वाली नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं होता? क्योंकि Cannizzaro Reaction में जब आप इस C X three C H O के साथ, ठीक है, जब आप क्या करोगे, ओ एच निगेटिव डालोगे, ठीक है, जब आपने इसमें क्या डाल दिया, ओ एच निगेटिव डाल दिया, तो ओ एच निगेटिव डालने के बाद यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो बनेगा हेलोफॉर्म, बराबर। क्या बनेगा? हैलोफॉर्म। हैलोफॉर्म रिएक्शंस याद आ रहा होगा शायद, तो वो बन गया आपका हैलोफॉर्म। तो मतलब ही क्या रहा बताओ, कोई म-, मतलब कई चीज़ नहीं है फिर ये तो। सो देयरफॉर ये सबस्ट्रेट कभी भी Cannizzaro Reaction शो नहीं करता। पॉइंट नंबर टू में आते हैं, और भी कोई ऐसे सबस्ट्रेट है क्या? हाँ, ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट का सबस्ट्रेट है। जैसे सी एच थ्री है, यहाँ पे सी एच है, यहाँ पे सी एच थ्री है, और ले यहाँ पर, अरे कहाँ चला गया ये, यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया सी एच ओ, ठीक है। अब अच्छा, अभी यहाँ पे तुम चेक करो तो देखो इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, दिख रहा है इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है। अब ऐसे में तुम ये बोलोगे क्या ये सबस्ट्रेट Cannizzaro Reaction देगा, तो कोई भी ये कहेगा कि नहीं ये Cannizzaro Reaction नहीं देने वाला है, बट ये Cannizzaro Reaction देता है, यस, ठीक है। ये वाला जो सबस्ट्रेट आप लोगों के हाथ में आया है, बीन it contains, मतलब इसके पास despite it contains alpha hydrogen, ये Cannizzaro Reaction को शो करेगा, एकदम करेगा। इसकी बहुत ज़्यादा इच्छा होगी Cannizzaro Reaction शो करने की। तो ये कुछ दो इंपॉर्टेंट एक्सेप्शंस थे, तुम्हें इनको याद रखना था और कुछ नहीं। और Cannizzaro Reaction एक प्रकार की डिसप्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है। Disproportionation reaction is a type of what, redox reaction. तो कल को कोई एमसीक्यू भी आ सकता है जिसमें आपको पहचानना हो कि इनमें से कौन सी जो रिएक्शन है आप लोगों की, अ, रेडॉक्स रिएक्शन है, तो उसका एक ही है Cannizzaro. Cannizzaro reactions are what, आप लोगों की रेडॉक्स रिएक्शंस। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि हम लोगों को यहाँ पे रिएजेंट्स क्या लगते हैं। तो देखो रिएजेंट यहाँ पे कुछ भी ऐसा खास नहीं है कि रिएजेंट के लिए कोई, अ, स्पेशल कंडीशन तुम्हें फुलफिल करनी है, जो स्पेशल कंडीशन फुलफिल होगी वो आप लोगों का रिएजेंट कहलाएगा। एज सच कुछ भी नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो Cannizzaro Reaction में आपको सिर्फ इस बात का ख्याल रखना पड़ता है कि आपके पास ठीक है, आप स्ट्रॉन्ग बेस में आप NaOH ज़्यादा बेटर रहेगा, ज़्यादा बेटर रहेगा ले लो KOH ले लो, KOH लेकिन इनके साथ हीटिंग भी प्रोवाइड करनी ठीक है।
आपके पास स्ट्रॉन्ग बेस होना स्ट्रॉन्ग बेस ठीक है, आप स्ट्रॉन्ग बेस में आप NaOH या फिर आप या फिर आप और लेकिन और लेकिन इनके साथ हीटिंग भी प्रोवाइड करनी, ठीक है, ये हो गया रिएजेंट के बारे में।
ये हो गया रिएजेंट के बारे में, अब चलते हैं मैकेनिज्म मैकेनिज्म को दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया जाता है।
अब चलते हैं मैकेनिज्म। मैकेनिज्म को दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया जाता है।
सबसे पहला मैकेनिज्म को क्यों दो पार्ट्स में क्लासिफाई कर रहे हैं ये देखते हैं।
सबसे पहले मैकेनिज्म को क्यों दो पार्ट्स में क्लासिफाई कर रहे हैं ये देखते हैं।
स्ट्रॉन्ग बेस तो देखो आपको लेना ही है Cannizzaro करवाने के लिए।
स्ट्रॉन्ग बेस तो देखो आपको लेना ही है Cannizzaro करवाने के लिए।
अब बात ये पड़ती है कि आप जो NaOH या KOH जो आप यूज कर रहे हो वो NaOH या वो KOH की जो कंसंट्रेशन, ठीक है, जो क्वांटिटी आप ले रहे हो, ठीक है, जो कंसंट्रेशन है वो कंसंट्रेशन आपकी कैसी है, वो कंसंट्रेशन या तो लो है या तो वो नॉर्मल रेंज में, बराबर, या तो आपने जो बेस लिया है, जो बेस की जो कंसंट्रेशन है, concentration of base is low, आप लो में भी मान सकते हो या फिर वो नॉर्मल है।
अब बात ये पड़ती है कि आप जो NaOH या KOH जो आप यूज कर रहे हो वो NaOH या वो KOH की जो कंसंट्रेशन है, ठीक है, जो क्वांटिटी आप ले रहे हो, ठीक है, जो कंसंट्रेशन है वो कंसंट्रेशन आपकी कैसी है, वो कंसंट्रेशन या तो लो है या तो वो नॉर्मल रेंज में है, बराबर। या तो आपने जो बेस लिया है उस बेस की जो कंसंट्रेशन है,
तो ऐसे में आप लोगों को एक अलग मैकेनिज्म फॉलो होगी, ठीक है। पेपर में हम लोगों को इस तरीके का दिमाग नहीं लड़ाना है कि ये लो वाला आया है कि ये हाई वाला है, इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट, अ, पार्ट है, वो इंपॉर्टेंट पार्ट आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए उस इंपॉर्टेंट पार्ट के लिए बताया जा रहा है। अच्छा, उसके बाद एक दूसरा केस ये बन सकता है कि कंसंट्रेशन ऑफ बेस आप लोगों के पास कैसी है, हाई है, है तो दोनों की केस में स्ट्रॉन्ग बेस, बट एक तरफ उनकी कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन समझते हो ना, मोलैरिटी नॉर्मेलिटी जो अपन मेजर करते हैं, ओके। तो ऐसे केस में आप लोगों की जो कंसंट्रेशन है और बेस की, वो उसकी क्वांटिटी कैसी है, ज़्यादा है, और सॉरी कंसंट्रेशन ज़्यादा है, और एक तरफ जब कंसंट्रेशन आपकी लो या फिर एवरेज है, ठीक है। अच्छा, अब उसके अलावा क्या फ़र्क पड़ता है? फ़र्क ये पड़ता है, फ़र्क मैं पहले ही बता देती हूँ ताकि बाद में तुम लोगों को उसे मैकेनिज्म सुनने का रहे और नोट्स पहले ही लिख लेते हैं। वो फ़र्क ये पड़ता है कि जब हम लोग लो कंसंट्रेशन या नॉर्मल कंसंट्रेशन में आप लोगों की, अ, रिएक्शन करवाते हैं, तो ऐसे केस में जो रिएक्ट Cannizzaro Reaction जो रहता है उसकी मॉलिक्यूलैरिटी होती है बायोमोलिक्यूलर।
बराबर। अब ये पता होगा तुम्हें बायोमोलिक्यूलर क्या है, केमिकल काइनेटिक्स पढ़े हैं हम लोगों ने, तो तुमको पता है कि बायोमोलिक्यूलर का मतलब क्या है। और अगर उसी जगह पे कंसंट्रेशन बहुत हाई रही तो वैसे में क्या ये रिएक्शन बायोमोलिक्यूलर से चेंज हो जाती है? नहीं, यहाँ पर भी रिएक्शन बायोमोलिक्यूलर रहती है, बट यहाँ पे सबसे बड़ा चेंज आता है ऑर्डर में। ऑर्डर में आता है सबसे बड़ा चेंज। आपकी जो रिएक्शन है उसकी जो ऑर्डर हो जाती है वो ऑर्डर रहती है थ्री, जिसमें से अब तुम्हें जब रेट लॉ में लिखकर दिखाऊंगी तब तुम्हें समझेगा उसकी ऑर्डर कितनी रहती है, थ्री, जिसमें से उसका सेकेंड अल्डिहाइड, अल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में, एक मिनट क्या ओपन हो गया, ठीक है, उसमें से अल्डिहाइड के रिस्पेक्ट में वो कितनी ऑर्डर की रहेगी, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन रहेगा। और दूसरी बात वो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन रहेगी with respect to O H negative ion, यानी कि सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में सेकेंड ऑर्डर और आपके रिएजेंट के रिस्पेक्ट में वो कैसी रहती है, फर्स्ट ऑर्डर। यहाँ से आपके एमसीक्यूज क्रिएट होंगे। इस मैकेनिज्म जो भी मैं बताऊंगी उस मैकेनिज्म से एमसीक्यू क्रिएट नहीं होंगे ज़्यादा, बट इस पार्ट से क्रिएट हो सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पे जब हम लोग उसकी हाई कंसंट्रेशन की बात करते हैं तो ऑर्डर चेंज हो जाती है, बाय मॉलिक्यूलैरिटी वही रहती है, बट अब ये फॉलो करता है फोर्थ ऑर्डर काइनेटिक्स, जो कि बहुत ही रेयर है, बट ये फोर्थ ऑर्डर काइनेटिक्स फॉलो करता है। और इसमें अब जो इसकी अल्डिहाइड है, अल्डिहाइड यानी कि सबस्ट्रेट, उसके रिस्पेक्ट में अभी भी इसकी ऑर्डर कितनी रहती है, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन होता है। लेकिन जो ओ एच निगेटिव है उस ओ एच निगेटिव के रिस्पेक्ट में अब ये भी कितने ऑर्डर का हो जाता है, आप लोगों का सेकेंड ऑर्डर हो जाता है। तो इस तरीके से ओवरऑल ऑर्डर उसकी कितनी हो गई है, फोर हो गई है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन आ जाएगा आप लोगों का सीधा सीधा, इसमें कुछ ध्यान लगा के समझने वाली कोई चीज़ है नहीं, रट्टाफिकेशन वाला पार्ट है जो रटा हुआ रहना चाहिए। अब समझते हैं मैकेनिज्म नंबर ए को कि आखिर वहाँ पर जो पहली मैकेनिज्म हुई लो कंसंट्रेशन में वो आखिर किस तरीके से हुई, क्योंकि आपको अगर कैनिज़ारो की मैकेनिज्म पता होगी, जो कि आपको यूजुअली ये मैकेनिज्म नंबर ए को ही फॉलो करना है, आपको मैकेनिज्म नंबर बी को नहीं फॉलो करना है अनलेस एंड अनटिल ऐसा लिख कर ना आया हो कि हाई हाईली कंसंट्रेटेड है, वो अपन देख लेंगे जब क्वेश्चन उस तरीके के आएंगे। ठीक है, कंसंट्रेटेड दोनों रहेंगे बट हाईली कंसंट्रेटेड अगर रहा तो ही हम उस मैकेनिज्म को फॉलो करेंगे। तो इमेजिन करते हैं आपके पास कोई एक पर्टिकुलर अल्डिहाइड है, वो भी जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो बेस्ट ऑप्शन है फॉर्मल्डिहाइड को उठा लो। तो I have a one molecule of formal, formaldehyde, ये रहा। अब इस फॉर्मल्डिहाइड पे अटैक करने वाला है ओ एच निगेटिव यानी कि बेस। अब मेरी बात ध्यान से सुनेंगे, किसी भी स्पीशीज़ के ऊपर यदि निगेटिव चार्ज होता है तो वो निगेटिव चार्ज वाली जो स्पीशीज़ है वो निगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज़ एज अ बेस भी एक्ट कर सकती है और वो एज ए न्यूक्लियोफाइल भी एक्ट कर सकती है। ये प्रवचन मैं अभी कम से कम सौ बार बोल चुकी हूँ। अब वो डिपेंड करता है कि सबस्ट्रेट के पास अल्फा हाइड्रोजन है कि नहीं। अगर सबस्ट्रेट के पास अल्फा हाइड्रोजन होगा तो आपका निगेटिव चार्ज वाली species as a base act करेगी, उसका अल्फा हाइड्रोजन लेकर जाएगी। लेकिन क्योंकि यहाँ पे आपका जो सबस्ट्रेट है इसके पास किसी भी प्रकार का कोई अल्फा हाइड्रोजन का एटम नहीं है, तो देयरफॉर Cannizzaro Reaction में जो OH निगेटिव होता है वो किसके जैसे एक्ट करता है, न्यूक्लियोफाइल। तुरंत यहाँ से एक और क्वेश्चन मेंस के पेपर में क्रिएट किया जा सकता है। बोर्ड्स वगैरह में तो ऐसा नहीं आने वाला है कभी भी कि उसमें तो डायरेक्ट ऐसा आता है एक्सप्लेन Cannizzaro Reaction, एक लाइन की डेफिनेशन, दो ठोक एग्जाम्पल, बात खत्म। ठीक है, उतना वो तुम्हारे दिमाग पे जोर नहीं डालेंगे, या फिर सिंपल सिंपल कि इसको कैनिजारो से इसका प्रोडक्ट लिखो। बट मेंस में यहाँ से सवाल आ सकता है कि हम लोग एल्डोल में और कैनिजारो में दोनों में ही let's imagine हम लोग आपका NaOH का प्रयोग कर रहे हैं। अब आप ये बताइए कि एल्डोल के केस में जो आपने NaOH का जो OH निगेटिव है वो किसके जैसे बिहेव कर रहा है और ये किसके जैसे बिहेव कर रहा है। तो एल्डोल में OH negative as a base behave करता था, H remove करता था, लेकिन जो Cannizzaro Reaction है, Cannizzaro Reaction में OH निगेटिव किसके जैसे बिहेव कर रहा है, एज अ न्यूक्लियोफाइल। क्यों बिहेव कर रहा है? क्योंकि जो सबस्ट्रेट है उस सबस्ट्रेट के पास किसी भी प्रकार का कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। अगर उसके पास अल्फा हाइड्रोजन होता तो वो बिल्कुल आप लोगों का क्या कर देता, एज अ बेस बिहेव करता। अब अगर ये न्यूक्लियोफाइल जैसे बिहेव कर रहा है, ठीक है, अगर आप लोगों का इसकी स्टेप नंबर वन है, ये, ये कौन सी है हम लोगों की स्टेप नंबर वन, तो स्टेप नंबर वन में हमको ये तो बात पता चल गई है कि OH निगेटिव जो है यहाँ पे एक्ट एज ए न्यूक्लियोफाइल, और वो अगर as a act as a nucleophile है then it will attack. वो अटैक कहाँ करेगा? हमेशा कोई भी न्यूक्लियोफाइल आप लोगों के इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे अटैक करता है दूसरे सबस्ट्रेट के, ठीक है। तो ये जो OH निगेटिव है, ये OH निगेटिव अपने निगेटिव चार्ज के साथ चला यहाँ पे अटैक करने। यहाँ पर ही उसने क्यों अटैक किया? क्योंकि जो आपके Aldehydes एंड कीटोन्स होते हैं इनमें ऑक्सीजन पे पार्शियल नेगेटिव, कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है। तो जब इस प्रकार से अटैक होगा, अटैक होना यानी कि बॉन्ड बनाना, तो ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है ये किस पे शिफ्ट हो जाएँगे, ऑक्सीजन पे। तो यानी कि यहाँ से मेरे पास सबस्ट्रेट क्या बन गया, मतलब प्रोडक्ट क्या बन गया आपका, बना H, यहाँ पे बना C, यहाँ पे बना H, यहाँ पे बना आपका OH। अब एक बात ध्यान से, ये जो मेरे पास मेरा बेस है या फिर कह सकते हो जो मेरा रिएजेंट है न्यूक्लियोफाइल, इसके H को मैं इस तरीके से ब्राउन कलर से ड्रॉ कर लेती हूँ, या फिर रुको एक काम करते हैं ब्लू कलर से ड्रॉ करते हैं, ये ब्लू तो दिखेगा ही नहीं, रहने दो, ब्राउन ही एक अच्छा ऑप्शन था, ठीक है। इसको ब्राउन कलर से ड्रॉ करते हैं ताकि मुझे बाद में तुमको समझाने में कोई दिक्कत ना हो और कुछ नहीं। अच्छा, उसके अलावा क्या हो गया, यहाँ पे ऊपर में ऑक्सीजन, उस ऑक्सीजन पे लोन पेयर्स तो पहले से ही थे, एक और आ गया और एक निगेटिव चार्ज क्रिएट हो गया, बराबर। तो ये जो स्पीशीज यहाँ पे हम लोगों ने की है, ये जो हुआ है, ये काफ़ी आप लोगों की एक फास्ट रिएक्शन होती है। वैसे तो हर स्टेप इसकी इक्विलिब्रियम वाली रहती है, बट ये काफ़ी फास्ट स्टेप है। अब ऊपर जो ये स्पीशीज बनी है, this species is your intermediate.
बराबर। This species, this particular species is your what, intermediate. अच्छा, इंटरमीडिएट है। अब इस इंटरमीडिएट का क्या होगा, ये जो इंटरमीडिएट बना है ये इंटरमीडिएट क्या करेगा, जैसे एल्डोल कंडेंसेशन में जो इंटरमीडिएट बनता था, कौन बनता था वहाँ पे इंटरमीडिएट, कार्ब अनायन। तो वहाँ पे जो इंटरमीडिएट बनता था वो इंटरमीडिएट अटैक करता था एक सेकेंड सबस्ट्रेट पर, बराबर। वो इंटरमीडिएट किस पे अटैक करता था, आप लोगों के किसी सेकेंड सबस्ट्रेट पर। तो वैसे ही यहाँ पर में भी जो आपका ये इंटरमीडिएट ऊपर वाली स्टेप से बना है ये दूसरे सबस्ट्रेट पे अटैक करेगा। सिंस आज की क्लास में हमारे दोनों सबस्ट्रेट सेम ही होने वाले हैं, तो अब बताओ कौन कहाँ अटैक करेगा। ये ओ निगेटिव जाएगा क्या सीधे कार्बन पे अटैक करने? नहीं, ठीक है, ओ निगेटिव नहीं जाएगा कार्बन पे अटैक करने। होगा क्या इसमें, देखें ये जो ओ निगेटिव है, I know कि ओ निगेटिव आप लोगों की नज़रों में एक बहुत ही इलेक्ट्रोनिगेटिव स्पीशीज है, ठीक है, माइनस आई इफेक्ट शो करता है वगैरह, मतलब ऐसा तुम्हें लगता है, लेकिन आपका जो ऑक्सीजन है वो काफ़ी इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज हो चुका है, वो अपना अंदर प्लस आई इफेक्ट दिखा रहा है, वो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, बराबर। तो ये अपने इलेक्ट्रॉन क्या करता है, शिफ्ट करवाएगा। जाओ यहाँ पे जाके पाए बॉन्ड बनाओ। अब अगर यहाँ पे पाए बॉन्ड बनने में, बनाने में उसको इंटरेस्ट आएगा तो क्या होगा, हमें कोई ना कोई बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। क्या कर सकती हूँ, क्योंकि देखो अगर मान लेते हैं यहाँ पर आप लोगों का ये ओ ने नीचे डबल बॉन्ड क्रिएट करवा लिया, तो होगा कैसे कि ये इस तरीके का स्ट्रक्चर तो फिर मेरे लिए रख पाना तो मुश्किल है ना, क्योंकि ऐसे में तो पाँच बॉन्ड बन रहे हैं, मैं कौन सा बॉन्ड तोड़ूं। ये तो दोनों आइडेंटिकल बॉन्ड है और एक बॉन्ड ये है, तो या तो कार्बन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटेगा या तो कार्बन और ओ एच का बॉन्ड टूटेगा, तो कौन सा बॉन्ड टूटने वाला है यहाँ पर। तो यहाँ पे हम लोग रिमूव करेंगे कार्बन का और किसका, हाइड्रोजन का बॉन्ड, ठीक है, क्योंकि उसका बॉन्ड तोड़ना एनर्जी वाइज ज़्यादा ईजी और ज़्यादा हम लोगों के लिए फिजिबल है। अच्छा, तो अब ये आप लोगों का बॉन्ड टूटेगा, यानी कि इसमें से ये जो कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है, लेफ्ट एंड राइट, उनमें से किसी भी एक हाइड्रोजन को तुम निकाल फेंको, कहाँ जाएगा वो हाइड्रोजन। अब सोचो, यूजुअली हमारी आदत कैसी है कि जब भी एक हाइड्रोजन बाहर जाता है हम उसको H plus के फॉर्मेट में बाहर निकालते हैं, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन H plus के फॉर्मेट में बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि ये दोनों इलेक्ट्रॉन से तो डबल बॉन्ड बन ही रहा है, तो इस इलेक्ट्रॉन का क्या यूज, ये इलेक्ट्रॉन तो फालतू है, पांचवा बॉन्ड, तो ये इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के पास जाएगा, और जब ये इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के पास जाएगा तो वो हाइड्रोजन बाहर निकलते हुए एज अ हाइड्राइड वो बाहर निकलने वाला है। यानी कि आप लोगों की जो स्टेप नंबर टू है, स्टेप नंबर टू में हाइड्राइड आयन क्रिएट हो रहा है और वही हाइड्राइड आयन फिर क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है। यानी कि स्टेप नंबर टू क्या है, एक तरीके से हाइड्राइड आयन का ट्रांसफर है। कहाँ से, इंटरमीडिएट से निकल के आप लोगों के दूसरे सबस्ट्रेट के मॉलिक्यूल पर। अब ये क्योंकि H negative है, अब एक निगेटिव चार्ज वाली स्पीशीज को क्या चाहिए, एक पॉजिटिव चार्ज चाहिए, तो वो चला यहाँ पे अटैक करने। जब वो यहाँ पे अटैक करेगा अगेन पाई इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे शिफ्ट हो जाएँगे, ठीक है। तो इससे क्या बन गया आप लोगों का प्रोडक्ट, ध्यान से उसको लिख लो। दो अलग अलग, पहले सबस्ट्रेट के साथ क्या हुआ वो देखो, H रहा, H के साथ C रहा, ऊपर में डबल बॉन्ड O क्योंकि निगेटिव चार्ज नीचे आ गया था, नीचे में O है और उस O के पास जो हाइड्रोजन है वो आपका ब्राउन कलर का। वाई ब्राउन कलर? क्योंकि वो H कहाँ से आया है, वो H आप लोगों के यानी कि रिएजेंट से आया है, यानी कि अल्कली से। अच्छा, अब उसके बाद प्लस में आपके साथ जो सबस्ट्रेट नंबर टू है उसके साथ क्या हुआ, H है, C है, इधर H है, ये वाला हाइड्रोजन, ये वाला हाइड्रोजन जाके इससे जुड़ गया, ठीक है, ये वाला हाइड्रोजन इससे जुड़ गया। और यहाँ पे ऊपर में क्या आ चुका है तुम लोगों के पास, ओ निगेटिव, बराबर, वहाँ ऊपर में क्या क्रिएट हो गया है, ओ निगेटिव। ये बन गए मेरे दो प्रोडक्ट। अब ये ऐसा नहीं होगा कि दोनों प्रोडक्ट बन गए बस रिएक्शन खत्म और चलो। अब यहाँ पे होती है स्टेप नंबर थ्री। वैसे ये जो तुम लोगों की स्टेप नंबर टू है इसमें हाइड्राइड आयन ट्रांसफर हो रहा है, और हाइड्राइड आयन ट्रांसफर जब जब होगा तब तब वो आप लोगों की रिएक्शन की स्लोएस्ट स्टेप रहेगी, उससे स्लोएस्ट कोई और नहीं हो सकता। तो वैसे तो ये रिएक्शन भी इक्विलिब्रियम पर है, बट ये रिएक्शन आप लोगों की क्या हो गई, आरडीएस। तो कल को तुम्हें हो सकता है पेपर में, मेंस वगैरह के पेपर में तुम्हें ऐसी तीन स्टेप्स बनाकर दे दी जाए Cannizzaro Reaction की, step one, step two, step three, और पूछा जाए कि उसमें से कौन सी स्टेप आरडीएस है। तो हर रिएक्शन मैकेनिज्म की जो इंपॉर्टेंट होती है जैसे कैनिजारो, एल्डोल वगैरह वगैरह, जहाँ जहाँ आरडीएस बताया जाए वहाँ वहाँ तुम्हें पता होना चाहिए कि आरडीएस क्या है। अच्छा, अब ये जो दो स्पीशीज क्रिएट हुई हैं, कौन सी, H C double bond O और यहाँ पे ओ, ओ के पास यहाँ पे क्या है, एच है। अच्छा, और यहाँ पर क्या है आपका प्लस, फिर एच सी एच, यहाँ पे एच और यहाँ पे ऊपर में आ जाएगा ओ निगेटिव, ये इस तरीके से, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, अब नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पे प्रोटॉन्स एक्सचेंज होते हैं, ठीक है। ये वाली स्टेप आपकी कौन सी कहलाती है, प्रोटॉन एक्सचेंज। कैसा, क्या प्रोटॉन एक्सचेंज, क्यों प्रोटॉन एक्सचेंज, वो इसीलिए देखो ये स्पीशीज एक एसिड है, दिख ही रहा है आँखों से, फॉर्मिक एसिड है ये, ओके। ये वाली जो स्पीशीज है C H three O negative, right, it is a C H three O negative. और ओ निगेटिव भी छोड़ो, यहाँ पे एन ए प्लस होगा ही होगा। क्यों यहाँ पे एन ए प्लस होगा? क्योंकि जब आपने इस ओ निगेटिव को यहाँ अटैक करा रहे थे तो साथ ही में एक एन ए पॉजिटिव भी तो होगा, तो ये एन ए पॉजिटिव यहाँ है। फिर वही वाली आपके एन ए, एक मिनट, यही एन ए पॉजिटिव वाली स्पीशीज यहाँ पर भी है। अब उसने तो अपना पाई इलेक्ट्रॉन बना लिया और ये एन ए पॉजिटिव यहाँ शिफ्ट हो गया, तो यहाँ पे भी एन ए पॉजिटिव है साथ में। तो ये क्या है आप लोगों का, एक बेस है। एक मिनट, हाँ पता नहीं मुझे,
उदास है।
खेलते हैं उसके साथ।
खाना खा लेते हैं।
तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आप लोगों का ओ माइनस और एन ए प्लस है। अच्छा, अब उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप रहेगी उस नेक्स्ट स्टेप में प्रोटॉन का एक्सचेंज होगा। किस प्रकार से प्रोटॉन का एक्सचेंज होने वाला है, ठीक है। देखो ये जो तुम्हारा एसिड है, मतलब ये एसिड तुम्हें तो पता ही है कि एसिड सबकी टेंडेंसी क्या होती है, एच प्लस लूज करने की, बराबर। एसिड्स की टेंडेंसी क्या होती है, एच प्लस को क्या करने की, लूज करने की। तो ये जो एच है, ये वाला एच, ये वाला एच यहाँ से निकलेगा। अब ये निकल के जाने कहाँ वाला है वो सोचो। ये एच अपना उड़ा मजे से, ठीक है, ये यहाँ से निकल गया। अच्छा क्या ये, एक मिनट, क्या ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेके निकलेगा क्या? ऑब्वियसली ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर नहीं निकलेगा क्योंकि H plus proton करा रहे हैं ना हम लोग, तो दोनों इलेक्ट्रॉन किस पे रहेंगे, ओ पर ही रहने वाले हैं। अच्छा तो ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन, हम्म, ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन इस ओ पर, ये H को कौन लेकर गया, ये O negative लेकर गया, बराबर, ये इस तरीके से। तो ये वाली चीज़ कैसे हो गई, आपका जो ये वाला सबस्ट्रेट है उसमें क्या आ गया, कार्बन, उसके आजू बाजू तीन हाइड्रोजन थे ही थे, ऊपर में आ गया ओ एच। मैं उस H को ब्राउन कलर से ड्रॉ कर रही हूँ और उसके अलावा प्लस में जो ये बाजू वाला है, अच्छा Na plus कहाँ आएगा, Na plus को फिर ऑब्वियसली घूम फिर के यहीं पे इस O के पास ही आना पड़ेगा जहाँ से गया था। तो H C double bond O, O negative ऐसे भी छोड़ सकते हो, चाहो तो Na plus लिख दो उसके बाजू में। तो ये बन गया हमारे पास एक अल्कोहल और ए बन गया हमारे पास एक आपका सॉल्ट, ठीक है। तो अल्कोहल हम लोगों का कौन सा प्रोडक्ट है, रिडक्शन वाला प्रोडक्ट है, और ये हम लोगों का ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट है। ये इस तरीके से चीज़ें बनी। अब आगे कुछ भी बताने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ ज़रूरी सूचनाएं। सबसे पहली सूचना, अल्कोहल को देखो मैंने ब्राउन कलर का एच दिया है। अल्कोहल में जो OH है उस अल्कोहल को मैंने कौन सा वाला एच दिया है, ब्राउन कलर का। ब्राउन कलर का एच पैदा कहाँ से होता है, रिएजेंट से पैदा होता है। यानी कि, यानी कि अगर मैं यहाँ पे एक नोट लिखूं, वो नोट को तुम अपनी इंग्लिश भाषा में खुद लिख लेना, मैं हिंदी में बोल रही हूँ, इंग्लिश में तुम खुद कन्वर्ट कर लेना, कि अगर आपको कल को एक रिएक्शन दी गई P H C H O plus P H C H O और यहाँ पे दे दिया गया के ओ डी ड्यूटेरियम, अब क्या होगा, अब आपको बोला प्रोडक्ट लिखो, तो तुम बड़े प्यार से प्रोडक्ट लिख के आ जाओगे P H C H two O H, ये बड़े से अल्कोहल वाला प्रोडक्ट, और दूसरा प्रोडक्ट लिख के आ जाओगे P H C O O minus और के प्लस, क्योंकि यहाँ पे के है, ठीक है। लेकिन ये गलत है, जब हम अल्कोहल वाला प्रोडक्ट बनाते हैं तो याद रखना जो बेस के पास होता है, चाहे वो ड्यूटीरियम हो, ट्रीटियम हो, हाइड्रोजन हो, कि आइसोटोप के ऊपर, मतलब एच के ऊपर ऐसा स्टार लग कर आया हो, कि एच के ऊपर हैशटैग लग के आया हो, कुछ भी जो भी बेस के साथ होगा, सॉरी जो भी आपके रिएजेंट के साथ होगा, वो रिएजेंट वाला पार्ट आपके अल्कोहल में जाएगा। यानी कि यहाँ पे ओ एच ना होगा, यहाँ पे ओ डी होगा, ये इस प्रकार से, ठीक है। ये गलती ना करना। तो इसको इंग्लिश भाषा में लिख लेना। कैसे लिख लोगे? मैं तो अपना चालू लैंग्वेज में लिख ले रही हूँ, ग्रामर का अगर तुम्हें शौक है तो उसको अपना प्रॉपर तरीके से लिख लोगे। Alcohol get oxygen, oxygen of alcohol get, get क्या गेट? हाइड्रोजन, ठीक है, गेट हाइड्रोजन, ठीक है, फ्रॉम कहाँ से मिलता है? रिएजेंट से मिलता है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट। कल को इससे, इस पार्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, या फिर रिएक्शन दे दे और आपको बोले कि which of the following product is correct, या फिर प्रोडक्ट दे दे और पूछे कि which of the following is mechanism is correct वगैरह वगैरह, कुछ भी। स्पेशली इस टाइप के क्वेश्चन ईस्टरिफिकेशन रिएक्शंस में लोग करवाते थे, लेकिन आजकल ये बहुत कॉमन हो गया है। अच्छा, इसके अलावा कुछ और भी लेन देन हुआ है क्या यहाँ पे? रिएजेंट ने क्या अपना सिर्फ डी दिया क्या? रिएजेंट ने तो अपना ओ भी दिया था, तो ये ओ किसके हिस्से गया? जब बंटवारा हुआ तो ये ओ किसके हिस्से गया? So let us mark that O in purple colour. दिखता है क्या इसमें? दिखता है क्या? हाँ, ये पर्पल कलर, कोई पर्पल कलर वाला ओ किसके पास गया? पर्पल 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 कलर वाला ओ यहाँ है, फिर यही पर्पल कलर वाला ओ यहाँ है, फिर ये पर्पल कलर वाला ओ यहाँ है। मतलब पर्पल कलर वाला ओ एसिड में कन्वर्ट होता है, और फिर बाद में वही, अरे एक मिनट, बाद में वही चीज़ आप लोगों की किस में कन्वर्ट हो जाती है? आपके सॉल्ट में कन्वर्ट हो जाती है। यानी कि आप लोगों के पास जो ऑक्सीजन है, oxygen of salt is obtained from कहाँ से? रिएजेंट। यानी कि कल को रिएजेंट के ऊपर में किसी ने ऐसा कुछ लिख दिया होता, जैसे P H C H O plus यहाँ पे है पी एच सी एच ओ और यहाँ पे लिख दिया गया है के ओ स्टार और लेट से यहाँ पे एच, और बोल रहा है प्रोडक्ट लिखो, तो प्रोडक्ट में क्या लिखोगे? पहले अल्कोहल वाला प्रोडक्ट यानी कि P H C H two O H, और फिर किसी ने तुमसे ये बोल दिया कि अब यहाँ पे सॉल्ट वाला प्रोडक्ट लिखो, तो P H C O O negative, ठीक है, ओ ओ निगेटिव, तो वो जो निगेटिव होगा वो स्टार वाला निगेटिव होगा, और उसके बाद आप लोगों का के पॉजिटिव। ये हो गए हमारे दो पॉइंट्स, ठीक है। तो Cannizzaro Reaction अगर पढ़ रहे हो तो ये इस तरीके के दो पॉइंट्स वाले क्वेश्चन वहां से क्रिएट किए जा सकते हैं। और भी कुछ वहां से क्रिएट किया जा सकता है क्या? Let's see.
तो सेकेंड स्टेप में हाइड्राइड ट्रांसफ़र हुआ है, ठीक है। सेकेंड स्टेप में क्या हुआ है, हाइड्राइड ट्रांसफ़र हुआ है। उससे भी एक क्वेश्चन क्रिएट किया जा सकता है, बट वो क्वेश्चन हम लोग क्रॉस में क्रिएट करेंगे। अभी क्यों क्रिएट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि दोनों ही तो सेम स्पीशीज हैं, सेम स्पीशीज के बीच में क्या क्वेश्चन क्रिएट करना, राइट। अच्छा, अभी ये पूरी मैकेनिज्म समझ में आ गई। इस मैकेनिज्म के बेसिस पे हम कुछ पहले क्वेश्चंस करते हैं, फिर मैं तुम्हें ये चीज़ दिखाती हूँ कि किस तरीके से इस रिएक्शन का ऑर्डर थ्री आया। वैसे ऑर्डर थ्री कैसे आया ये तुम्हें कोई पेपर में पूछने तो वाला है नहीं, बट फिर भी सुन लो एज अ प्रवचन। बट एंडिंग में because प्रवचन जो अभी तुम्हें सुनाए जाएँगे कि ऑर्डर थ्री कैसे आया उसका कोई यूज़ नहीं है, ताकि जिन लोगों को वो चीज़ सुनने में इंटरेस्ट नहीं हो उनका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। आगे पहले क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि मैकेनिज्म पे थोड़ी सी कमांड बैठे। तुम्हारे पास मान लेते हैं कुछ इस तरीके से क्वेश्चन दिया गया है, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ पे मतलब सी एच ओ ग्रुप, यहाँ पे ड्यूटेरियम, ये आपका टू टाइम्स है। अगर टू टाइम्स लिखकर नहीं भी दिया जा रहा है तो भी वो टू टाइम्स है, ओ एच निगेटिव। बोलो प्रोडक्ट क्या बनेगा? तो प्रोडक्ट बनाने गए, सबसे पहली step O H negative alpha hydrogen निकालेगा, अल्फा हाइड्रोजन तो है ही नहीं, तो ये क्या होगी, एक न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन होगी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है। ये रिएक्शन क्या है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्या हो जाएगा प्रोडक्ट आपका, मतलब डी, अब यहाँ पे एक ही है, इसको एक मिनट रुको, इसको अपन ऐसा कर देते हैं क्वेश्चन मार्क। तो इसका अब आंसर लिखने चलते हैं। स्टेप नंबर वन क्या हो जाना है, डी कार्बन, यहाँ पर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, यहाँ hydrogen plus O H negative. अब ये ओ एच निगेटिव इधर अटैक करेगा, ये वाली चीज़ यहाँ जाएगी इधर। देखो मैं फालतू की ट्रिक्स में मैं इन्वॉल्व नहीं होती, ठीक है। मैं तो अगर इस तरीके के कोई क्वेश्चन आ गए जिसमें मुझे लग रहा है कि मेरा ट्रिक मारने से, मेरी स्टाइल मारने से मेरा आंसर गड़बड़ा सकता है, तो वहाँ स्टाइल नहीं मारना बिल्कुल भी। स्टेप नंबर टू, ऊपर में जो इंटरमीडिएट प्रोड्यूस हुआ है, ठीक है, इंटरमीडिएट क्या प्रोड्यूस होता है ये भी पता होना चाहिए। कल को ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि Cannizzaro Reaction का इंटरमीडिएट बताइए कौन है, चार ऑप्शन दे दे, तो ये भी आपको अब इंटरमीडिएट तो उसी इंसान को आएगा जो मैकेनिज्म पढ़ेगा, उसको तो ना आने वाला जो ट्रिक सीख सीख कर बैठा है पगले समान, ठीक है। So tricks are useful, but तब यूजफुल होंगी जब आपको पूरा मैकेनिज्म भी आता है। अच्छा, अब ये किसके साथ रिएक्ट करेगा, आपके दूसरे वाले पार्ट के साथ रिएक्ट करेगा। करवा दो, क्या जाता है हम लोगों का। वैसे लिखते जाना, मैकेनिज्म जब भी लिखोगे और वहां पे एरोस पे ज़रूर लिखा करो कि वो आरडीएस है। हर स्टेप इक्विलिब्रियम पे है, बट मैं ऐसा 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 एरो नहीं बना रही हूँ, ठीक है, बट हर स्टेप इक्विलिब्रियम पे ही है। क्या होने वाला है, हाइड्राइड ट्रांसफर होगा, ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ शिफ्ट होंगे, एच यहाँ अटैक करेगा, ये चीज़ यहाँ जाएगी, दो चीज़ें बनेंगी, एक बनेगा डी। अब लेकिन डाउट, सबसे बड़ा डाउट, यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन में आपके पास तोड़ने के लिए, बॉन्ड तोड़ने के लिए मात्र दो ऑप्शन थे। कौन से थे वो दो ऑप्शन? ऑप्शन नंबर वन था, या तो तुम ये वाला बॉन्ड तोड़ो या तो तुम ये वाला बॉन्ड तोड़ो, क्योंकि लेफ्ट और राइट वाले बॉन्ड तो दोनों ही सेम थे, carbon hydrogen carbon hydrogen. But ओ एच बॉन्ड तो नहीं टूटता, ये तो हमको पता है, या तो कार्बन हाइड्रोजन टूटेगा या तो कार्बन ड्यूटेरियम टूटेगा। याद रखना स्ट्रेंथ, ये एक इनऑर्गेनिक क्वेश्चन है, ठीक है। Strength of carbon hydrogen bond काफी कम होती है as compare to strength of carbon deuterium bond. तो जिस चीज की स्ट्रेंथ कम होगी पहले वो टूटेगा, इसीलिए इस क्वेश्चन में हाइड्रोजन टूट रहा है, राइट। अगर ये क्वेश्चन ड्यूटेरियम वर्सेस ट्रिटियम के बीच में होता तो फिर कौन टूटता, ड्यूटेरियम टूटता। देयरफॉर ये क्वेश्चन देने का आपका एम है। कई लोग हो सकता है ऑप्शन में ड्यूटेरियम तोड़ के आपका आंसर टिक कर दें। सो देयरफॉर बताओ क्या बन गया आपके पास प्रोडक्ट। प्रोडक्ट बन गया डी सी, ऊपर में डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे आ गया ओ एच, फिर प्लस में इधर आएगा डी सी, ऊपर में आएगा ओ निगेटिव, यहाँ आएगा एच और इसको भी मिल गया एच, बराबर। अब step number three, step number three क्या होती है कि ऊपर में वो जो दो स्पीशीज क्रिएट हुई है, एक एसिड बना है और दूसरा आप लोगों के पास क्या बन गया है, दूसरा आपके पास ओ निगेटिव बना है। तो क्या करेगा एसिड अपना ओ, मतलब ये जो एसिड का ओ एच है, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ आएँगे बराबर, और ये एच यहाँ जाएगा। इसे कहते हैं प्रोटॉन ट्रांसफर, ठीक है। इसे कौन सी स्टेप कहते हैं, प्रोटॉन ट्रांसफर। तो प्रोटॉन ट्रांसफर अगर हुआ तो ये वाली स्पीशीज क्या हो गई, D C O O negative. चाहे तो तुम एन ए प्लस के प्लस लिख सकते हो, नहीं तो इतना भी छोड़ोगे तो भी चलेगा। प्लस ये वाली स्पीशीज क्या बन जाएगी आप लोगों की, सी, उसके पास दो हाइड्रोजन, फिर डी और फिर ओ, और उसके अलावा ओ को क्या मिल गया, H, C H two D और O H. This will be your product. तो इसीलिए जो चीज़ें आपको ऐसा लगे कि नहीं इस क्वेश्चन को ट्रिक वाइज नहीं करना है तो उसको कैसे किया करो, उसे पूरे मैकेनिज्म से किया करो। तो मैकेनिज्म वगैरह देयरफॉर आना फिंगर टिप पे ज़रूरी है। अब जैसे मान लेते कोई क्वेश्चन ऐसा होगा, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर भी ड्यूटेरियम इधर भी ड्यूटेरियम, तो यहाँ सी डबल बॉन्ड ओ, इधर भी ड्यूटेरियम इधर भी ड्यूटेरियम, तो यहाँ तो कुछ वेरिएशन ही नहीं है। और यहाँ पे मैंने लगा दिया ओ एच निगेटिव, यहाँ कुछ भी वेरिएशन नहीं है, दोनों तरह ड्यूटेरियम ड्यूटेरियम है। तो इसका डायरेक्ट आंसर लिखो। डायरेक्ट आंसर क्या होगा, इसकी एक स्पीशीज अल्कोहल में कन्वर्ट होगी। करो अल्कोहल में कन्वर्ट, कैसा हो जाएगा आप लोगों का, ये जो ड्यूटेरियम है वैसे का वैसे, एक मिनट, ये ड्यूटेरियम वैसे का वैसी, ये वाला ड्यूटेरियम वैसे का वैसी, ऊपर में ओ आएगा। अच्छा, अब उस ओ का क्या करने का है, और ओ के अलावा और कुछ नहीं आएगा, ओ के अलावा और भी कुछ आएगा, एक और ड्यूटेरियम भी आएगा। एक और ड्यूटेरियम क्यों आएगा, क्योंकि अल्कोहल बना लेना तो एक उधर ऊपर देंगे एक नीचे देंगे, ट्रिक याद करना।
उसके बाद यहाँ क्या आएगा, अभी अभी ऊपर हमने पढ़ा था अल्कोहल का जो ओ होता है उस ओ को जो एच मिलता है वो रिएजेंट से मिलता है, यानी कि आंसर आएगा ओ OH। ठीक है, यानी कि अल्कोहल को दो हाइड्रोजन मिलते हैं, एक हाइड्रोजन वो रिएजेंट से लेता है और एक हाइड्रोजन वो बाजू वाले से लेता है, दूसरे वाले से लेता है अपने मॉलिक्यूल से। प्लस बाजू वाले के साथ क्या हुआ, बाजू वाला बेचारा सॉल्ट में कन्वर्ट हो गया, तो उसके पास पहले कितने थे, दो हाइड्रोजन थे, डी डी था, अब एक ही डी रह गया। ठीक है, अब उसके पास एक ही डी रह गया। अब सी के पास डबल बॉन्ड ओ तो रहेगा, लेकिन जो आपका ओ निगेटिव आ जाएगा, ये ऐसा। तुम चाहो तो इसको मैकेनिज्म से लिखकर अपना आंसर टैली कर लेना। अब अगेन एक और क्वेश्चन है, आपको दिया हुआ है C H C double bond O, यहाँ पे एच और यहाँ पे एच, और इसमें तुमको बोला जा रहा है कि आप यहाँ पे एन ए ओ एच ले रहे हो और यहाँ पे डी टू ओ आपका सॉल्वेंट है, वाटर। वाटर क्या है यहाँ पे हमारा सॉल्वेंट, तो बोलो प्रोडक्ट क्या होगा। कंफ्यूज करने के लिए एवी कुछ भी, लेकिन याद रखो पूरी Cannizzaro Reaction में तो सॉल्वेंट का हमें कोई नीड ही ना है। सॉल्वेंट के साथ तो कोई रिएक्शन, मतलब सॉल्वेंट तो सिर्फ एक हो सकता है मीडियम के जैसे पर्पस अपना पूरा कर रहा हो, लेकिन सॉल्वेंट की तो हमें यहाँ पे कोई रिएक्शन में पार्टिसिपेशन ही नहीं हुआ, ना तो हमने सॉल्वेंट से कुछ लिया ना तो हमने सॉल्वेंट को कुछ दिया, इसलिए Cannizzaro Reaction में चाहे D two O low, H two O low, T two O लो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, बाकी कुछ रिएक्शन में हो सकता है पड़े, बट Cannizzaro में ना पड़ेगा। तो ये आंसर क्या बन जाएगा, आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो, H C double bond O, O negative, ये आपका सॉल्ट, और दूसरा बनेगा अल्कोहल, यानी कि C H three O H. इसमें कई लोग इसको टिक कर देंगे C H three O D वगैरह वगैरह, पता नहीं क्या क्या अंडरस्टैंड। याद रखना आपके सॉल्वेंट का Cannizzaro Reaction में कोई भी मतलब लेना देना नहीं है, ठीक है, उसका कोई भी लेना देना नहीं है। So don't ever try to think कि Cannizzaro Reaction आ गई है, चलो Cannizzaro Reaction को हम लोग क्या कर दें, उसका मरे मजे से उसके अंदर डी टू वगैरह कुछ लगा दें। सो देयरफॉर यहाँ पर हम लोग हमारी Cannizzaro Reaction का ये वाला पार्ट रोकते हैं। तो ये वाली जो मैंने तुम्हें मैकेनिज्म बताई है, ये मैकेनिज्म कई लोगों को, अ, टफ लगेगी, कोई टफ नहीं है, एक बार प्रैक्टिस करो। इस, इसी मैकेनिज्म से तुम्हें अपने सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। लेकिन अभी इसमें जैसे मैंने ये ऊपर चार्ट बनाया और चार्ट बना के मैंने लिख दिया, डायरेक्ट, एकदम डायरेक्ट लिख दिया कि आपकी एक रिएक्शन में ऑर्डर थ्री है, इसका ऑर्डर फोर है। वैसे आपको इसके प्रूफ की नीड नहीं है, क्या करोगे प्रूफ जानकर मुझे बताओ, कुछ नहीं करोगे, क्या कर सकते हो प्रूफ अगर जान भी गए तो, क्योंकि प्रूफ तो पेपर में आने नहीं वाला है, फिर क्या मतलब प्रूफ जानकर। लेकिन फिर भी अगर मुझे प्रूफ तुम्हें बताना हो तो कैसे देखो हम लोग इस चीज़ को देखेंगे इसके इसमें ध्यान से।
हमने केमिकल काइनेटिक्स में जिनको इग्नोर करना है पार्ट इग्नोर कर सकते हैं, बोर्ड से इसका कोई वास्ता नहीं है। जिनको अच्छा केमिकल काइनेटिक्स में हमने पढ़ा है कि जो आरडीएस होती है उसी स्टेप से हम लोग रेट लॉ लिखते हैं, तो वो भी उसके रिएक्टेंट का, बराबर उसके रिएक्टेंट का। तो क्या मैं यहाँ लिख सकती हूँ अकॉर्डिंग टू स्टेप नंबर टू, क्योंकि स्टेप नंबर टू मेरी आरडीएस है, तो जो मेरा रेट होगा, रेट होगा के टाइम्स द कंसंट्रेशन ऑफ, किसकी कंसंट्रेशन, आपके रिएक्टेंट की। रिएक्टेंट में कौन है, एक तो आपका फॉर्मल्डिहाइड है यानी कि सबस्ट्रेट है, एक तो सबस्ट्रेट है और दूसरा इंटरमीडिएट है, ठीक है। मैं पूरा उसका स्ट्रक्चर वक्चर नहीं लिख रही, वो कौन है आपका इंटरमीडिएट है। अब याद रखना कि कभी भी रेट लॉ में इंटरमीडिएट नहीं लिखा जाता, ठीक है, but in rate law we never write intermediate concentration, ठीक है। क्यों नहीं लिखते? क्योंकि इंटरमीडिएट की डेफिनेशन ही है कि वो एक स्टेप में फॉर्म होते हैं और दूसरे स्टेप में कंज्यूम हो जाते हैं, ठीक है। वी नेवर यूज इंटरमीडिएट। तो मुझे इस इंटरमीडिएट को हटाना है, जस्ट लाइक जैसे आप मैथ्स वगैरह में, ट्रिग्नोमेट्री uh, में सब्सटीट्यूशन करते हो, I have to substitute this intermediate with something other. तो मैं क्या यूज करूँ, इस इंटरमीडिएट को मैं कैसे हटाऊं? तो इस इंटरमीडिएट को हटाने के लिए हम प्रयोग करते हैं आप लोगों का स्टेप नंबर टू का, सॉरी स्टेप नंबर वन का, अकॉर्डिंग टू स्टेप नंबर वन, ठीक है। स्टेप नंबर वन का मैं प्रयोग करती हूँ। स्टेप नंबर वन से जैसे एक रिएक्शन है, A plus B is giving you C. कोई मुझे पूछेगा इस रिएक्शन का के लिखो, तो कैसे लिखेंगे के इसका? कंसंट्रेशन ऑफ सी मतलब प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन और रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन, ये इस तरीके से केमिकल इक्विलिब्रियम। तो अभी अगर आपको स्टेप नंबर वन में देखो ये रिएक्शन लिखी है, तो कोई मुझे अगर इस रिएक्शन का के वन लिखने को कहेगा तो मैं क्या लिखूंगी? प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन, जो कि कौन है? इंटरमीडिएट, डिवाइडेड बाय किसकी कंसंट्रेशन? रिएक्टेंट की। तो रिएक्टेंट में एक तो सबस्ट्रेट है और दूसरा तो कौन है? रिएजेंट है। तो ये चीज कैसी बन जाएगी आप लोगों का, के वन क्या आ जाएगा यहाँ पे, के वन इक्वल टू आपकी प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन मतलब इंटरमीडिएट की अपॉन में किसकी कंसंट्रेशन, सबस्ट्रेट की, और साथ में किसकी कंसंट्रेशन, आपके ओ एच निगेटिव की यानी कि रिएजेंट की। तो क्या यहाँ से मैथमेटिकली मैं ये लिख सकती हूँ कि इंटरमीडिएट की कंसंट्रेशन को हम K one times the substrate की कंसंट्रेशन और ओ एच निगेटिव की कंसंट्रेशन लिख सकते हैं। अगर ऐसा लिख सकते हैं तो ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर टू और ये हो गई आपकी इक्वेशन नंबर वन। अगर मैं इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को सॉल्व करूं तो क्या हो जाएगा, फ्रॉम वन एंड टू, ये वाली चीज फ्रॉम वन एंड टू क्या हो जाएगा, R equal to K, K concentration of substrate वैसे का वैसी, इंटरमीडिएट की जगह हमने वर्ड यूज किया के वन, सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन और ओ एच निगेटिव की कंसंट्रेशन, ये देखो ये आ गया।
सो देयरफॉर यहाँ से रेट इक्वल्स टू क्या होगा, के के वन का मल्टीप्लिकेशन, सबस्ट्रेट दो बार आ गया यानी कि सबस्ट्रेट का स्क्वायर और ओ एच निगेटिव यहाँ पर आ गया। अब के के वन क्या है, एक कांस्टेंट ही तो है, तो तुम के के वन लिखो या फिर तुम के के वन की जगह कोई नया कांस्टेंट इंट्रोड्यूस कर दो, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो कल को हो सकता है क्वेश्चन तुम्हें ऐसा भी आ जाए Cannizzaro Reaction के लिए रेट लॉ बताओ क्या होगा, तो तुम्हें इतना बड़ा पूरा डिराइव करने की नीड नहीं है। अगर तुम इतना सा पार्ट रट लो कि ऑर्डर बराबर थ्री आएगी और उसमें सबस्ट्रेट की सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में ऑर्डर टू होगी और रिएजेंट के रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या होगी, आपकी वन होगी। इवन किसी भी प्रकार के केमिकल काइनेटिक्स का क्वेश्चन भी फ्रेम किया जा सकता है। जैसे क्वेश्चन ये फ्रेम किया जा सकता है कि Cannizzaro Reaction में पहले हम जो रिएजेंट यूज कर रहे थे उसकी जो कंसंट्रेशन थी, अब हम उसी कंसंट्रेशन को बताओ डबल कर दे रहे हैं, तो Cannizzaro Reaction के रेट में क्या फर्क पड़ेगा, ये क्वेश्चन यहाँ से क्रिएट करके पूछा जा सकता है। तो केमिकल काइनेटिक्स के से जितने भी प्रकार के क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, ऐसा मत सोचना कि वो फिजिकल में ही पूछा जाएगा, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन में पूछा जा सकता है। उसके लिए आपकी बुद्धि में हर रिएक्शन का रेट लॉ पता होना आवश्यक है। एटलीस्ट Cannizzaro का तो पता होना ही चाहिए, जिस जिसका बताया जा रहा है उस उसका पता होना चाहिए। तो हमने क्या देखा, मैकेनिज्म, पूरी मैकेनिज्म देखी, कौन कहाँ हुआ कैसे हुआ ये देखा, कौन आरडीएस है वो देखा, उसके अलावा कुछ रूल्स बनाए, मतलब ये आपका रेट लॉ वगैरह देख लिया, फिर कुछ रूल्स बनाए हमने कि वहाँ क्या हो रहा है कैसे हो रहा है। अगर आपके पास दो ऑप्शन हो कि प्रोटॉन, मतलब जो सेकेंड स्टेप में जब हम प्रोटॉन ट्रांसफर करते हैं तो हाइड्रोजन ट्रांसफर करें कि ड्यूटेरियम ट्रांसफर करें, देन ऑलवेज ट्रांसफर आपका hydrogen, because hydrogen carbon bond is weak as compare to deuterium. अगर आपके पास इस तरीके का ऑप्शन है, नेक्स्ट हमने ये देखा कि अगर दोनों ड्यूटेरियम हो तो क्या फर्क पड़ता है, फिर तो सॉल्वेंट का क्या रोल है, ठीक है, ये भी देख लिया कि सॉल्वेंट यहाँ पे कोई टाइम पास करता है, सिर्फ और सिर्फ रोल किसका है, रिएजेंट का रोल है। अब एक आखिरी इंपॉर्टेंट पार्ट, उसके बाद मैं आपको इसी रिएक्शन का, इसी Cannizzaro की मैकेनिज्म टू भी बता दूँगी कि मैकेनिज्म टू कैसी है, ठीक है। तो देखें यहाँ पर सबसे जरूरी सूचना, देखो आपकी आरडीएस ही रिएक्शन का रेट डिटरमाइन करती है, ये सबको पता है, ठीक है। जो आपके चेन की सबसे स्लोएस्ट कड़ी होती है वही सबसे स्लोएस्ट कड़ी रिएक्शन के रेट को गवर्न करती है कि रिएक्शन कितनी स्पीड से जाएगी, कितने स्लो होगी, कितने टाइम में होगी, कितने टाइम में नहीं होगी, डिले हो रही है, जल्दी हो रही है, सब आरडीएस गवर्न करता है। अब आरडीएस कब हो रही है, आरडीएस कब हो रही है, जब हाइड्राइड आयन ट्रांसफर हो रहा है, राइट, यानी कि जब H इंटरमीडिएट से निकलकर बाजू के सबस्ट्रेट में जा रहा है तब आरडीएस हो रही है।
अब जितने जल्दी हाइड्राइड का ट्रांसफर होगा उतने जल्दी आप लोगों का क्या होगा, रिएक्शन का रेट मतलब क्या होगा, बढ़ेगा। तो कैन आई से दैट, इसको अपना नोट बना लेना जो भी नोट का पॉइंट नंबर हो, कैन आई से दैट कि एज सून एज, ठीक है, as soon as in step number two, why in step number two? Because step number two is RDS. As soon as in step number two H negative hydride ion go away, ठीक है, अपनी भाषा ठीक कर लेना, इंग्लिश ठीक कर लेना, वैसे इंग्लिश का पेपर तो देने नहीं वाले हो तो क्या मतलब गो अवे लिखो या लीव्स लिखो, उससे क्या फर्क पड़ता है। As soon as in step number two that is an RDS, H negative moves या फिर गो अवे, या फिर ठीक कर लो तुम उसको, या, um, leaves, leaves then rate increases. जितने जल्दी, ठीक है, आप लोगों का H negative जाएगा रेट बढ़ेगा। अब H negative गया क्यों, पहला question, why H negative loses, H negative क्यों गया, ये पहला सवाल। जिसको ये सवाल पता होगा उसको पूरा समझ में आ गया होगा। Let's move toward mechanism part. देखो H negative क्यों गया, क्यों गया, क्यों गया, स्टेप नंबर टू, क्योंकि ऊपर में जो ऑक्सीजन के पास निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स थे, ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन रिच था, उसने अपने इलेक्ट्रॉन्स नीचे शिफ्ट किए, तो इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि नीचे शिफ्ट हुए तो इसकी वजह से H negative गया। यानी कि जब भी कार्बन, यानी कि इस कार्बन की बात कर रही हूं मैं, इस कार्बन को यदि आप इलेक्ट्रॉन दोगे, ठीक है, if you will supply electrons to this carbon, तो जैसे जैसे ये कार्बन रिच होता जाएगा इलेक्ट्रॉन से, आप लोगों का H निकलने की टेंडेंसी उतनी ही क्या होगी, ज़्यादा होगी। ठीक है, H निकलने की टेंडेंसी उतनी ही ज़्यादा होगी, H उतनी ही आसानी से, उतनी ही जल्दी से निकलेगा, बराबर है। तो O negative की वजह से तो निकल ही रहा है, लेकिन अगर सोचो इस कार्बन के पास, सोचो जस्ट इमेजिन, उस कार्बन के पास क्या क्या है, उस कार्बन के पास एक O negative है जो उसको निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ने वाला है, उसके पास एक H है जो लीव करने वाला है, जो निकलने वाला है, ठीक है, एज हाइड्राइड। लेकिन उन दोनों के अलावा और भी तो ग्रुप है, जी वन जी टू, हो सकता है वो बाकी दोनों ग्रुप हाइड्रोजन हो, या हो सकता है वो दोनों बाकी ग्रुप्स कुछ ग्रुप्स हो भी। तो वो जो जी वन जी टू होता है, अगर ये group G one G two oxygen के जैसे मान लेते हैं दोनों के दोनों प्लस आई से या फिर प्लस are से इलेक्ट्रॉन सप्लाई करने लगे उस पर्टिकुलर कार्बन को, तो ये कार्बन क्या हो जाएगा, रिच हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन से भरपूर हो जाएगा और उतने ही जल्दी आपका H leave करेगा।
यानी कि हाइड्राइड आयन के लीव करने का जो रेट है, ठीक है, rate of rate of departure, departure लिख देते हैं उसको, रेट ऑफ डिपार्चर, तुम अच्छे से लिखना उसको, लीविंग वगैरह ऐसे वर्ड डाल के। Rate of departure of hydride ion is directly proportional to the what, plus I oblique plus R group attach to carbon atom. ठीक है, जितने ज़्यादा या जितने अच्छे प्लस आई या प्लस आर ग्रुप उस कार्बन एटम को अटैच होंगे, उतनी ही ज़्यादा rate of departure H negative की ज़्यादा होगी, और जितनी जल्दी एच निगेटिव निकलेगा उतनी ही रिएक्शन की जो रेट है, पूरे, पूरी रिएक्शन की रेट, रिएक्शन की रेट भी ओवरऑल ज़्यादा हो जाएगी। तो कौन सी रिएक्शन जल्दी होगी इस बात पे डिपेंड करता है कि उस निकलने वाले कार्बन से जुड़े हुए कार्बन के आजू बाजू के ग्रुप। तो ऑब्वियस है कि अगर कोई चीज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है प्लस आई या फिर प्लस आर इफेक्ट के, तो ये बात तो एक बुद्धि वाला प्राणी भी जानेगा कि ऑब्वियसली वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी किस चीज के, आप लोगों के क्या कहते हैं माइनस आई या फिर माइनस आई माइनस के, ठीक है, माइनस आई या माइनस आई इफेक्ट के वो कैसा हो जाएगा, इनवर्स रिलेशनशिप शो करेगा। अब इस टॉपिक पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चंस मेंस वगैरह के एग्जाम में पूछे जाते हैं, काफ़ी पूछे जाते हैं, एसिडिटी बेसिसिटी के बेसिस पर, या फिर तुम लोगों को इस बेसिस से पूछा जाएगा कि बताइए आप यहाँ पर टोटल कितने प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, या फिर बताओ यहाँ पे किसकी रेट कम होगी, किसकी रेट ज़्यादा होगी। तो ये जो छोटी छोटी लाइंस होती हैं जो हम लोग चैप्टर को पढ़ते वक्त सीखते हैं, उसी पॉइंट से क्वेश्चन निकाल के दे दिया जाता है। ठीक है, अच्छा पहले तुम लोगों के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है, ये होमवर्क क्वेश्चन लिख लो, उसके बाद कल हम लोग इसी मतलब अभी कंटिन्यू करते हैं, बट ये होमवर्क क्वेश्चन पहले लिख लो। तुम्हारे पास एक सादा सिंपल प्यारा सा एसिटल्डिहाइड है, इस एसिटल्डिहाइड को आपको थ्री टाइम्स इसके साथ रिएक्ट कराना है, D C double bond O D के साथ, in the presence of O H negative. बस इसका कल आंसर लिख के रेडी रखना, तो जब तुम्हारा आंसर लिख के रेडी हो जाएगा तब हम लोग क्या करेंगे, इसके आगे का मैं डिस्कशन करूंगी। बट फिलहाल एक और क्वेश्चन में आ जाते हैं। एक और क्वेश्चन क्या है, आपको कुछ सबस्ट्रेट्स दिए होंगे, ठीक है। अच्छा, अब उन सबस्ट्रेट्स में आपको पहचानना है, जैसे आ, ये आपको एक सबस्ट्रेट दिया है P H C O negative, यहाँ पे आ गया है एच और यहाँ पे आ गया है ओ एच। ये ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी। तो इन ऑप्शन में अगेन आपको चार सबस्ट्रेट्स दिए हुए हैं। तो लेट्स से आप लोगों के पास ये बेंजीन रिंग है, इस बेंजीन रिंग से ऊपर में यहाँ सी है, ये एच है, ये ओ निगेटिव है, यहाँ पे आपका ओ एच है, ठीक है, और यहाँ पे आपका ओ एम ई वाला ग्रुप है। सॉरी मैंने माइनस वहाँ गलती से बना दिया। हम्म। अच्छा, उसके बाद सी वाला ऑप्शन है, यहाँ पे बेंजीन रिंग है, फिर ऊपर में आपने ओ निगेटिव दे दिया, यहाँ पे एच कर दिया, एक मिनट, यहाँ पे एच कर दिया, यहाँ पे ओ एच कर दिया, यहाँ पे जो ग्रुप लगा दिया वो एन एच टू लगा दिया। सेम यहाँ पे आपने एक रिंग क्रिएट की, रिंग में ऊपर में सी है, इधर में एच है, इधर में ओ नेगेटिव है, इधर में ओ एच है, ठीक है। उसके बाद यहाँ आ गया सी सी एल थ्री। अच्छा, अब यहाँ पर ये अगेन एक रिंग बना ली, ऊपर में कार्बन, कार्बन के पास ओ नेगेटिव, यहाँ पे एच और यहाँ पे ओ एच और यहाँ पे एन ओ टू ग्रुप। तुम्हें ये बताना है कि इनमें से, ठीक है, in which options, in which options, in which options molecule will lose their hydride ion comparatively faster than capital one. अब क्या रोमन नंबर वाला वन, मतलब आप लोगों को ये जो दिया गया है इसके कंपेयर में चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन है जो अपना हाइड्राइड बहुत ही इजीली लूज करेगा। एज we know कि ये ओ नेगेटिव नीचे शिफ्ट होता है और ये बाहर निकलता है। अभी अभी ऊपर प्रवचन दिया है कि जितने आजू बाजू के ग्रुप्स को देखो उसके कार्बन से अटैच्ड, तो अभी देखो सब में क्या कॉमन है, इस कार्बन पे ओ निगेटिव है, एच है, ओ एच है, कार्बन पे ओ निगेटिव है, एच है, ओ एच है, O H O negative H, O H O negative H, मतलब हर जगह तीन पार्ट तो सेम है, सिर्फ चौथा पार्ट वेरी कर रहा है। चौथे पार्ट में भी देखो बेंजीन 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 सब में सेम है, सिर्फ अगर कोई चीज़ वेरी कर रही है तो वो ये नीचे ओ एम ई, यहाँ पे एन ओ टू, यहाँ पे एन एच टू और यहाँ पे सी सी एल थ्री। अब वो बोल रहा है कंपैरेटिवली फास्टर लूज करना चाहिए, तो अभी अभी हमने बात की है कि माइनस आई ग्रुप उसको फास्टर नहीं बल्कि लूजर लूज करवाएँगे धीरे धीरे। तो माइनस आई इफेक्ट वाले कौन से, ये दो ऑप्शन, तो ये दोनों तो वैसे भी हमारी लिस्ट से हट गए। अब बचे कौन से, ओ एम ई और एन एच टू। तो जो अभी ओ एम ई है, तुम्हें जैसे कि पता है, इतनी पढ़ाई लिखाई किए हो, ठीक है, तो बेसिक जीओसी, जीओसी पढ़े हो, तो जीओसी पढ़ने के बाद इतना तो तुम लोगों को पता होना चाहिए कि ओ एम ई जो है वो प्लस आर इफेक्ट देता है। इलेक्ट्रॉन, एक मिनट, ठीक है, आप लोगों का कैसा करता है, प्लस आर इफेक्ट देता है, ये रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन देता है, ये तो सबको पता है कि वो रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन देता है। अच्छा, उसके अलावा में अब भी जो ओ सी एच थ्री है, और मतलब ऑक्सीजन क्या है आप लोगों का, ये आपका माइनस आई इफेक्ट भी देता है, ये भी हम जानते हैं। एन एच टू के बारे में आ जाते हैं। एन एच टू में जो नाइट्रोजन है उस नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर्स होंगे, बराबर, तो लोन पेयर्स होने की वजह से यहाँ पे प्लस आर इफेक्ट होगा, बराबर, हाँ प्लस आर इफेक्ट होगा। तो अमा ये जो आप लोगों का है एन एच टू ग्रुप, ये भी रेजोनेंस से इलेक्ट्रॉन देगा। तो ऐसे में
कहाँ है वो?
ठीक है, तो ऐसे में ये प्लस आर इफेक्ट से वो भी, ये प्लस आर इफेक्ट है, उस प्लस आर इफेक्ट से ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन देंगे। अब उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ पर एन एच टू जो है, ये एन एच टू और ये ओ एम ई दोनों ही उस रिंग को क्या कर रहे हैं, आपके एक्टिवेट कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन सप्लाई करके उस कार्बन सेंटर को। सो देयरफॉर आपको ये पता चल जाएगा कि दोनों ही क्या होंगे, कंपैरेटिवली ज़्यादा होंगे। किस चीज़ से कंपैरेटिवली ज़्यादा होंगे, ऊपर वाले सबस्ट्रेट से। तो ये सारे प्रवचन थे जो हम लोगों ने ख़त्म कर लिए। अब आ जाते हैं हम लोग अपने केस नंबर टू पे। जो केस नंबर टू है,
तेरी दादी ने जो दिया था वो। हाँ है।
दो मिनट रुकोगे,
हाँ तो मैं ले लूँगा। छुपा भी क्यों रखती है? मेरे को तो याद भी नहीं रहता कि छुपा क्यों जाता था। कौन खा गया होगा इसको?
ठीक है। अभी केस नंबर टू में आते हैं। केस नंबर टू क्या है, अगर तुम वहाँ पे जो कंसंट्रेशन यूज़ करो रिएजेंट की, अगर वो बहुत ज़्यादा यूज़ कर लो तो तब क्या होगा। तो यहाँ पे देखना, जब आप इस तरीके का केस करते हो तो केस नंबर टू में मैकेनिज्म बदल जाती है। यूजुअली तुम्हें इस मैकेनिज्म से काम नहीं करना है और ना ही मैं इसका तुम्हें पूरा का पूरा रेट लॉ वगैरह लिख कर प्रूफ करके दिखाने वाली हूँ कि वो फोर्थ ऑर्डर आएगी। जैसे जिसमें भी बेसिक अक्कल है मैथमेटिक्स की, वो इंसान इस तरीके से जैसे ऊपर करके दिखाया गया है वो अपना खुद कर सकता है कि जो इंटरमीडिएट बना है उस इंटरमीडिएट को हटाओ। बल्कि यहाँ पे टोटल दो बार इंटरमीडिएट पढ़ेंगे तो दोनों बार मैथमेटिकली आपको इंटरमीडिएट को सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। तो अगर नहीं भी लिखते हो, डायरेक्ट अपना प्रोडक्ट लिख देते हो, डायरेक्ट आंसर मार्क करते हो तो भी चलता है। देखो, तो सबसे पहले आपके पास एक सबस्ट्रेट नंबर वन है, ये इस तरीके से मेरे पास सबस्ट्रेट है। इसमें हम लोगों ने ओ एच नेगेटिव डाला। अब जैसे ऊपर के प्रवचन है वापस से रिपीट नहीं किए जाएंगे। O H negative as a nucleophile behave करेगा। क्यों एज अ न्यूक्लियोफाइल बिहेव करेगा, ये सारी चीज़ें बताई जा चुकी हैं। ये चला इधर अटैक करने, ये हो गया इधर, यानी कि स्टेप नंबर वन दोनों के इसमें क्या है, सेम है। ठीक है, दोनों इसमें ये स्टेप नंबर वन आपकी क्या है, सेम है, no difference in step one. अब जो डिफरेंस क्रिएट होना शुरू होता है वो डिफरेंस क्रिएट होना शुरू होता है स्टेप नंबर टू से। अभी ऊपर हमने जो मैकेनिज्म सीखी थी उस ऊपर वाली मैकेनिज्म के बेसिस पर हमको ये बात पता थी कि आप लोगों का जो ऊपर इंटरमीडिएट बनता है वो इंटरमीडिएट का जो ऑक्सीजन होता है वो ऑक्सीजन नीचे शिफ्ट होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन्स नीचे शिफ्ट होते हैं, जिसकी वजह से बेचारा ये आपका हाइड्राइड आयन निकलता है। बट यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे क्या होता है, आप लोगों का जो ये वाला हाइड्रोजन है OH के साथ वाला हाइड्रोजन वो एक्चुअली निकलता है, ठीक है। ये वाला प्रोसेस में ये चीज़ निकलती है। हाइड्राइड आयन निकला क्या? नहीं। क्यों इसको मैं हाइड्राइड आयन नहीं कह रही हूँ? क्योंकि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन में ये वाला इलेक्ट्रॉन अगर बाहर निकलेगा तो ये जो दोनों इलेक्ट्रॉन्स है तो ऑक्सीजन पे ही शिफ्ट होंगे ना, तो ये हाइड्राइड आयन नहीं निकला इस स्टेप में। इस स्टेप में किसी भी प्रकार से कोई हाइड्राइड आयन नहीं निकला। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि OH निगेटिव की क्वांटिटी ज़्यादा है, और तुम्हें तो पता है कि जब जब OH निगेटिव को कोई एसिडिक हाइड्रोजन मिलेगा वो जाएगा उसको उड़ाने के लिए। तो ये है देखो इलेक्ट्रोनिगेटिव ऑक्सीजन के बाजू का, फिर इस वजह से तो क्या बन गया, H C H O negative ऊपर में भी, ओ निगेटिव नीचे में भी। तो ये आपका इंटरमीडिएट था, इंटरमीडिएट नंबर वन, और ये भी यहाँ पे इस रिएक्शन का इंटरमीडिएट नंबर टू है। यानी कि एक और बल्कि पॉइंट ऑफ डिफरेंस है कि जब आप केस वन यानी कि लो कंसंट्रेशन पे काम करते हो तो आपको एक ही इंटरमीडिएट मिलता है, और जब आप हाई कंसंट्रेशन पे काम करते हो तो आपको दो इंटरमीडिएट मिलते हैं। अब ये जो इंटरमीडिएट रहेगा, ये इंटरमीडिएट को तुम अब ध्यान से देखें, इस इंटरमीडिएट के ऊपर में भी ओ निगेटिव, नीचे में भी ओ निगेटिव। तो पिछली बार तो सिर्फ इंटरमीडिएट के पास एक ही ओ निगेटिव था तो उसने किक आउट कर दिया था आपके आ, क्या नाम है, हाइड्राइड आयन को। तो यहाँ तो दो दो हैं, तो जब यहाँ पे दो दो intermediate O negative O negative है तो दोनों का कंबाइंड प्लस आई इफेक्ट क्या करेगा, ये इधर शिफ्ट होने की कोशिश करेगा, बराबर, ये इधर शिफ्ट होने की कोशिश करेगा, जिसकी वजह से ये बाहर निकलेगा, और जब ये बाहर निकलेगा ये यहाँ अटैक करेगा और ये चीज़ यहाँ शिफ्ट होगी। तो एग्जैक्टली जैसे ऊपर लिखा है। तो पहले वाला क्या बन गया, H C double bond O और नीचे का ओ निगेटिव, पहला वाला तो ये बन गया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्या हो गया, नेक्स्ट स्टेप वाली जो चीज़ है वो कुछ इस प्रकार से हुई, एच सी एच, उसको एक और एच मिल गया और ऊपर में ओ निगेटिव आ गया। ये, ये बन गए हम लोगों के कुछ प्रोडक्ट्स, बराबर, ये हम लोगों के प्रोडक्ट बन गए, ख़त्म कहानी <clears throat> एकदम। तो वही चीज़ बनती है अगेन, ठीक है। आप बाद में, लेकिन, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हम लोगों ने जब ऊपर वाली स्टेप की थी तो ऊपर वाली स्टेप में जो आप लोगों के पास ये था, क्या नाम है, ये बेस, ये बेस हाइड्रोजन लेता था, कहाँ से, एसिड का हाइड्रोजन। यहाँ पे तो डायरेक्ट ही सॉल्ट बन गया है, यहाँ तो एसिड बना ही नहीं। तो जैसे में फिर जो आखिरी स्टेप होती थी प्रोटॉन ट्रांसफर, यहाँ पे स्टेप नंबर थ्री क्या हुई है, हाइड्राइड रिमूव हुआ है, और वहां पे आखिरी स्टेप क्या होती थी, प्रोटॉन ट्रांसफर। यहाँ पे आखिरी स्टेप प्रोटॉन ट्रांसफर नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि एसिड के पास एसिड ही नहीं है, यहाँ तो डायरेक्ट सॉल्ट है, एसिड ही तो देता था ना अपना एच। यहाँ पे देख लेते हैं, ये तो एसिड ही तो था, देखो जो अपना एच देता था, कहाँ गया ये देखो, ये वाला एच निकलता था एसिड का। यहाँ पे एसिड है ही नहीं तो एच कहाँ से जाएगा, फिर अल्कोहल कैसे बनेगा।
तो अब यहाँ पे रोल में आता है पानी, यानी कि सॉल्वेंट, ठीक है। ऊपर वाली रिएक्शन में सॉल्वेंट का कोई रोल नहीं था, यहाँ पे रोल में आता है सॉल्वेंट। तो अब क्या होगा, आप सॉल्वेंट लोगे, अगर तुमने एच टू ओ लिया तो ओ निगेटिव को एच मिलेगा, तुमने डी टू ओ लिया तो ओ निगेटिव को डी मिलेगा। अगर एच टू ओ लिए then product will be C H three O H, अगर तुमने डी टू ओ लिया होता then product will be what, C H three O D, इस तरीके से। और ये वाला जो सॉल्ट है it will be as it is, salt को हम नहीं दे रहे हैं, ठीक है, क्योंकि अगर आपने सॉल्ट को दिया अगेन से वो पानी में जाने के बाद एसिड बनेगा और एसिड बनने के बाद फिर अगेन से क्योंकि उसका एच प्लस ही निकलेगा, तो वो नहीं, ये इस प्रकार से इसका प्रोडक्ट बनता है। तो सॉल्वेंट एक रोल प्ले करता है किसमें, आपके सेकेंड वाले में, फर्स्ट वाले में नहीं। और अभी आखिरी पार्ट, इसको भी अपने नोट में डालोगे, उसके बाद हम लोग इस चीज़ को अभी रोकते हैं, वो ये कि आपकी जो Cannizzaro Reaction है वो एक न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। सबसे पहले हाइड्राइड आयन जो रहेगा वो आप लोगों का अटैक करेगा एक सेकेंड सबस्ट्रेट पर, यानी कि इस रिएक्शन में हो क्या रहा है, सबस्ट्रेट नंबर वन क्या करता है, हाइड्राइड आयन प्रोड्यूस करता है, और वही हाइड्राइड आयन आपके सबस्ट्रेट नंबर टू का जो कार्बन है सी डबल बॉन्ड ओ वाला, उस पे जाके क्या करता है, अटैक करता है। अब सोचो, इमेजिन कि अगर उसी कार्बन डबल बॉन्ड ओ के आजू बाजू के ग्रुप जी वन और जी टू, अगर ये दोनों के दोनों ग्रुप मान लेते हैं बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, अ, कैसे हो गए, देने वाले हो गए, तो ये इस कार्बन के ऊपर के पार्शियल पॉजिटिव चार्ज को क्या करेंगे, डिक्रीज करेंगे। हाइड्राइड आयन एक निगेटिव स्पीशीज है, निगेटिव स्पीशीज चाहेगी कि वो एक पॉजिटिव सेंटर पे अटैक करे, तो अगर ये ग्रुप जी वन और जी टू एक इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है तो वो उसके पॉजिटिव चार्ज को डिक्रीज कर रहे हैं एंड हेंस हाइड्राइड के अटैक को भी डिक्रीज कर रहे हैं, मतलब उसके रेट ऑफ अटैक को भी डिक्रीज कर रहे हैं। सो ओवरऑल पूरी रिएक्शन डिक्रीज हो रही है, बराबर। लेकिन अगर आप लोगों के पास कोई ऐसे ग्रुप है, ठीक है, if G one and G two, ठीक है, if G one and G two are, uh, minus I और माइनस आर ग्रुप, then तब ऐसे केस में क्या होगा, वो जो कार्बन के ऊपर जो, अ, इलेक्ट्रॉन्स है थोड़े बहुत भी, उस इलेक्ट्रॉन्स को वो और खींचेगा, लाओ और इलेक्ट्रॉन और खींचेगा, then carbon के ऊपर का जो पार्शियल पॉजिटिव चार्ज है, ये पार्शियल पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज होगा और पॉजिटिव, जैसे अगर प्लस टू है तो प्लस थ्री, प्लस थ्री है तो प्लस फोर, ऐसा बढ़ता जाएगा पॉजिटिव चार्ज। और अगर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा then H negative will attack rapidly, और अगर उसने अटैक बहुत ज़्यादा रैपिडली किया तो ऑब्वियस है कि जो रिएक्शन की जो ओवरऑल रेट है वो रेट क्या हो जाएगी, increase, and hence vice versa. Vice versa means कि अगर ग्रुप वहाँ पे आपके इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग हो गए तो फिर ये चीज़ उल्टी हो जाएगी। तो इससे दो बात समझ में आती है कि जब हाइड्राइड आयन को अटैक करना होता है सबस्ट्रेट नंबर टू में, तो सबस्ट्रेट नंबर टू के जो ग्रुप हो वो ग्रुप कैसे होने चाहिए, आपके माइनस आई और माइनस are वाले, तो रिएक्शन बहुत अच्छी होगी। और जब हाइड्राइड आयन को निकालना है तो हाइड्राइड आयन को निकालने के वक्त आपको ऐसे उसके आजू बाजू के ग्रुप होने चाहिए जो प्लस आई या प्लस are हो। ये जो मैं अभी प्रवचन दे रही हूँ, अभी कल क्रॉस कैनिजारो में ये प्रवचन बहुत काम आएँगे आपको, क्योंकि क्रॉस कैनिजारो में दो डिफरेंट Aldehydes दिए होंगे। तो जब आपको दो डिफरेंट अल्डिहाइड दिए होंगे तो आपको डिसाइड करना होगा कि कौन सा अल्डिहाइड आप लोगों का हाइड्राइड आयन लूज करेगा और कौन से वाले पे अटैक होगा। तो अटैक उस पर होगा जिसके आजू बाजू के ग्रुप्स कैसे हो, माइनस आई या माइनस are वाले हो, और H minus वो लूज करेगा जिसके आजू बाजू के ग्रुप इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग हो, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग हो। तो याद रखेंगे कि हमेशा दो चीजें होती हैं, क्या होती हैं, एक कौन सी जो आपका H निगेटिव लूज करता है, तो H निगेटिव कौन लूज करेगा, जिसके आजू बाजू के ग्रुप जी वन और जी टू प्लस आई या प्लस आर वाले होने चाहिए। क्यों होने चाहिए, ऊपर बताया जा चुका है। और H निगेटिव अटैक जिस सबस्ट्रेट पे करेगा तो सबस्ट्रेट नंबर टू कैसा होना चाहिए, सबस्ट्रेट नंबर टू में जो group G one and G two है वो माइनस आई या माइनस are वाले होने चाहिए ताकि रिएक्शन बहुत फिजिबल रहे। तो कल को तुमको एक रिएक्शन लिख कर दे दी जाए और उस रिएक्शन में दो सबस्ट्रेट दिए जाए और पूछा जाए कि इनमें से कौन सा सबस्ट्रेट आइडियल है आपके H निगेटिव को लूज करने के लिए, तो H निगेटिव को लूज करने के लिए वो आइडियल होता है जिसके पास कैसे ग्रुप हो बताओ, उसके पास ग्रुप हो प्लस आई या फिर प्लस आर वाले, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग चीज़ों को ओवर करते हैं। इसके अलावा एक प्रवचन है, वो प्रवचन और शॉर्ट सा, उसको अपने नोट्स कॉपी में अपने वर्ड्स में खुद ही लिख लेना। Cannizzaro Reaction कभी भी आप लोगों के जो स्टेरिकली हिंडर्ड Aldehydes होते हैं, मतलब जो बल्कि Aldehydes होते हैं, उनमें नहीं परफॉर्म की जाएगी, ठीक है, कभी भी नहीं। और उसके अलावा आपके पास एक सबस्ट्रेट और है जो कभी भी Cannizzaro Reaction नहीं देता, मतलब अगर वो सबस्ट्रेट अगर आ जाए तो वो सबस्ट्रेट कभी भी Cannizzaro Reaction शो नहीं करेगा। उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है, ये देखो एन, अब तुम तो जानते हो अमाइन कितने अच्छे इलेक्ट्रॉन डोनर होते हैं, प्लस ऊपर से वहाँ पे मिथाइल ग्रुप भी तुम लगा के बैठे हो, तो इस वजह से ये आपका कभी भी Cannizzaro Reaction शो नहीं करेगा। अब इसका नाम क्या है, अब कई बार पेपर में पूछने में आ जाए कि चार नाम से दिया गया है, अब स्ट्रक्चर पता है बट नाम नहीं पता है, तो स्ट्रक्चर बना लेना, तो नाम मैं बता देती हूँ, ये है इसका नाम। अगर नाम लिखने में, आईयूपैक नेम लिखने में कोई दिक्कत है तो फिर बताओ। तो यहाँ पे हम लोगों की Cannizzaro Reaction सिंपल वाली खत्म होती है।
ऑलमोस्ट पूरी मैकेनिज्म बता चुकी हूँ। और अभी कल हम लोग क्रॉस कैनिजारो करेंगे। Cross Cannizzaro is very important because वहाँ पे एक्चुअल में आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि कौन एच देगा, कौन उस पर अटैक करवाएगा, इस तरीके का काम, ठीक है। अगर तुम ऐसा सोचोगे कि बहुत सिंपल सिंपल सा है तो उतना भी ज़्यादा सिंपल नहीं है। और फिर एक टॉपिक और बचता है कैनिजारो में ही, that is inter मतलब इंटरनल क्रॉस कैनिजारो टाइप का, ठीक है। तो इसमें से आज क्या क्या बातें याद रखोगे। पहली, कैनिजारो के लिए हमें सबस्ट्रेट एक अल्डिहाइड चाहिए होता है। हम उन Aldehydes को प्रेफर करेंगे जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। इसके लिए तुमको दो एक्सेप्शंस दिए जा चुके हैं। पहला वो कुछ सी सी एल थ्री और कार्बन वाला एक्सेप्शन है। उसके अलावा एक और एक्सेप्शन तुम्हें बताया गया है जो आपका क्या रहता है, methyl one comma two two methyl two com two methyl propanal, बराबर। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन था, अल्फा हाइड्रोजन होने के बावजूद भी इसने Cannizzaro Reaction शो की। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट ये याद रखना है कि ये डिसप्रपोर्शनेशन रेडॉक्स रिएक्शन है, एक स्पीशीज ऑक्सीडाइज होगी और एक स्पीशीज रिड्यूस होगी, बट जो ऑक्सीडाइज होने वाली स्पीशीज है उसको एसिड नहीं बनाओगे, एसिड का सॉल्ट बनाओगे। उसके अलावा कुछ क्वेश्चंस तुम्हें डायरेक्ट लिखते आने चाहिए, वो देख लेना। उसके अलावा फिर उसके दो केसेस, कब ऑर्डर थ्री रहेगी, कब ऑर्डर फोर रहेगी, ऑर्डर थ्री रहेगी तो सबस्ट्रेट का ऑर्डर क्या रहेगा, उस केस में रिएजेंट का ऑर्डर क्या रहेगा, दोनों रिएक्शन में आरडीएस कौन सी है ये तुम्हें पता लगाना है। रिएक्शन के मैकेनिज्म पार्ट ए वाली लिख कर प्रैक्टिस कर लेना, वो आना चाहिए। फिर स्टेप नंबर टू में एच निगेटिव का निकलना फेवरेबल कब होगा, और स्टेप नंबर थ्री में एच निगेटिव का अटैक करना फेवरेबल कब होगा, मतलब स्टेप नंबर टू में ही निकलना और अटैक करना फेवरेबल कब होता है। बाकी अगर तुम्हें ये डिराइव करते नहीं भी आता है तो भी चलता है, लगे तो अगर इच्छा हो तो मैकेनिज्म नंबर बी का खुद डिराइव कर लेना, कौन कहाँ ट्रांसफ़र होता है ये सब, बस खत्म। और इसके बाद एक बार बस मैं देख लेती हूँ कि तुम्हारी जो बोर्ड्स की किताबें हैं उस बोर्ड्स की किताबों में ये चीज़ कितनी दी गई है। तो ये रही तुम्हारी केमिस्ट्री की टेक्स्ट बुक। अच्छा, तो ये रहा आपका, देखो ये है तुम्हारी Cannizzaro Reaction. अब तुम खुद सोचो बोर्ड्स वाले क्या देंगे तुमको, ठीक है। अब वो तुमसे ज़्यादा से ज़्यादा क्या पूछ लेंगे कि what is Cannizzaro Reaction, ठीक है। तो तुम लोगों को अगर ऐसा पूछ लिया उन लोगों ने कि what is Cannizzaro Reaction, तो बस ये इतना पार्ट ख़त्म। इसका स्क्रीनशॉट मैं ग्रुप में शेयर नहीं करूँगी, इसको तुम अपना भी आ, लिखते लिखते ही मार्क कर लेना, बस ये ख़त्म हो गया, ठीक है। ये यहाँ पे ये ये इतना पैराग्राफ तुम्हें पेपर में लिखना पड़ेगा Cannizzaro Reaction के ऊपर शॉर्ट नोट, और इसमें से कोई भी एक उठा दो एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल, ये हो गया कैनिजारो समाप्त एकदम। और अब मैंने तो तुम लोगों को पूरी मैकेनिज्म के साथ समझाया है, देख लो बोर्ड एग्जाम में कहीं कोई मैकेनिज्म नहीं आने वाली, डायरेक्ट प्रोडक्ट लिखने को आएगा, तो इसीलिए प्रोडक्ट लिखने आना चाहिए, ठीक है।
ये तो फिर भी चलो, ये तो क्रॉस एल्डोल का है, इस पर क्या बोलूँ। ये देखो, ये बेंजल्डिहाइड का एग्जाम्पल हमने भी लिया है, तो पेपर में डायरेक्ट यही आ सकता है, राइट। अच्छा, ये नीचे के नाम वगैरह भी रट लेना, मतलब वो तो लॉजिकल है। उसके बाद क्रॉस कैनिजारो हम कल करेंगे, ठीक है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अब देखो ये क्वेश्चन, ये तुम्हारे बोर्ड वालों ने कम से कम एक अच्छी चीज़ की है। तुम्हें याद है ये जो मैंने अभी अभी बताया एक्सेप्शन टू मिथाइल प्रोपेनल, ये वही है आइसोब्यूट्रल अल्डिहाइड, ठीक है। मैंने जो अभी अभी एक्सेप्शन बताया है, कहाँ गया वो एक्सेप्शन, ये रहा, देखो ये एक्सेप्शन ऊपर लिखवा के दी हूँ। ये इसका अगर आईयूपैक नेम लिखोगे तो क्या हो जाएगा, टू मिथाइल, नहीं कहाँ चला गया, अरे रुको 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 रुको, हाँ ये रहा, ये पॉइंट नंबर टू क्या है ये, ये टू मिथाइल प्रोपेनल ही तो है, तो ये देता है आपका Cannizzaro Reaction. तो इसी चीज़ को तुम्हारे बुक वालों ने कॉमन नेम की भाषा में देखो क्या लिख के रखा है, आइसोब्यूट्रल अल्डिहाइड। क्या Cannizzaro Reaction देंगे? तो इस चीज़ का आंसर अपना जो भी तुम्हारा जहाँ से रटने वाले हो टारगेट वगैरह से, वहाँ से देख के अच्छे से रट लेना, तो तुम्हें रीज़न भी पता चल जाएगा कि क्यों देता है। और इवन रटा हुआ रहेगा तो कल को पेपर में कल को कोई क्वेश्चन आ गया कि आपको पता लगाना है कि इनमें से कौन सा वाला मॉलिक्यूल कैनिजारो नहीं देता, तो गलती से भी उस पर टिक मत कर देना। और उसका कॉमन नेम आइसोब्यूट्रल अल्डिहाइड है या फिर आपका वो क्या कहते हैं टू मिथाइल प्रोपेनल है, ये सब पता होना चाहिए। तो माना कि बोर्ड्स की बुक्स फटीचर होती हैं, बट कभी-कभी कुछ कुछ चीज़ें अच्छी दे देता है। तो कल हम लोग फिर क्रॉस कैनिजारो पढ़ेंगे और उसके आगे की जो फिर वीडियोस वगैरह आएंगी वो बोर्ड्स वालों के लिए नहीं रहेंगी, क्योंकि उनको कुछ उससे मतलब ही नहीं है। But this Perkin reaction, Tishchenko reaction, ये सब उनके पार्ट का नहीं रहेगा, ठीक है। तो फिर इसको अभी हम ओवर करते हैं।